सोचो कि तुम एक ऐसी दुनिया में रहते हो जहां पे मैजिक सब कुछ है और इस दुनिया में जो सबसे पावरफुल इंसान है उसका नाम है विजर्ड किंग और तुम्हारा सपना है कि तुम्हें भी विजर्ड किंग बनना है। बस इसमें एक छोटी सी मुश्किल है और वो ये है कि तुम्हारे पास मैजिक बिल्कुल नहीं है और तुम अकेले ऐसे इंसान हो जिसके पास बिल्कुल भी मैजिक नहीं है। तो अब तुम विजर्ड किंग कैसे बनोगे? वेल, यही स्टोरी है हमारे मेन कैरेक्टर आस्था की। तो चलिए देखते हैं कि ये क्या करता है। बाय the way, ये वाला जो वीडियो है ना, ये हमारे एनिमे से रिलेटेड नहीं है, ये इस एनिमे का एक स्पेशल मूवी है। तो मैंने इसके 170 एपिसोड्स पहले ही कवर कर लिए हैं 19 पार्ट्स में और वहां पे वो एनिमे खत्म हो जाता है। इसका सीजन 2 आने वाला है 2024 में। तो ये वाला मूवी को मैं कवर कर रहा हूँ इस वाले पार्ट में। तो ये वाले पार्ट के बाद नेक्स्ट कुछ टाइम तक ये वाला एनिमे मैं चैनल पे कंटिन्यू नहीं कर पाऊंगा क्योंकि इसके नए एपिसोड्स रिलीज नहीं हुए हैं। तो अब हम बढ़ते हैं मूवी की तरफ। तो मूवी स्टार्ट होते ही हम हमें दिखाते हैं कि हम लोग किसी टाइम लूप के अंदर फंसे हुए रहते हैं। यहाँ पे हर जगह पे टाइम के बड़े बड़े लूप्स घूम रहे होते हैं और जैसे ही वो सब फटते हैं तो हमें दिखाते हैं कि हम लोग 10 साल पहले रहते हैं और वहां पे हम सबके सामने खड़ा होता है the twenty seventh wizard king Conard. ये वो बंदा है जो हमारे करंट महोदय के पहले विजर्ड किंग था और ये बंदे के ऊपर सब लोग हमला कर रहे होते हैं क्योंकि इस बंदे का प्लान होता है कि इसे एक नई दुनिया बनानी है। यहाँ पे हमारे सारे के सारे कैरेक्टर्स एकदम से जवान दिख रहे होते हैं, यहाँ तक कि हमारा यामी भी एकदम बच्चे जैसा दिखता है। यहाँ पे यहाँ पे हमारे करंट महोदय इस बंदे के ऊपर हमला करते हैं और ये जो बंदा होता है कॉनर्ड, इसके ऊपर हर तरफ से अटैक हो रहा होता है, लेकिन ये फिर भी उन सबको रोक रहा होता है और ये बोलता है कि जूलियस तुम मुझे रोक नहीं सकते हो। और तभी ये अपना मैजिक यूज करता है और इसका मैजिक होता है की मैजिक। ये जैसे अपना मैजिक यूज करता है इसके सामने मल्टीपल कीज आ जाते हैं और वो एक ताले को खोलने लगते हैं। उसके बाद इसके पीछे बहुत सारे डोर खुलते हैं और उनमें से मैजिक बाहर निकलता है। यहाँ पे अलग अलग टाइप के मैजिक बाहर निकलते हैं और ऐसे ही कॉनर्ड इन सबके मैजिक अटैक्स को रोकने लगता है और ये सीन का एनिमेशन बहुत परफेक्ट होता है। कॉनर्ड लिटरली एक बीस्ट है। यहाँ पे तो हमारी बड़ी बहन गोलन भी होती है और ये भी लड़ नहीं पाती है इन लोग से। यहाँ पे होता है चोटी वाले बाबा और तो और हम सबका फेवरेट लायन बॉय, लेकिन ये लोग भी एकदम से अपने जवान फॉर्म में होते हैं। तभी चोटी वाले बाबा बोलते हैं कि इसके पास तो वो इंपीरियल स्वॉर्ड है जिसका नाम है एसडोकिया। उसी वक्त यहाँ पे हमारा प्रिंगल्स बॉय भी होता है और ये भी बहुत जवान दिख रहा होता है। तभी कॉनर्ड अपने इंपीरियल स्वॉर्ड को उठाता है और बोलता है कि मुझे एक ऐसी दुनिया बनानी जहां पे सब लोग एक बराबर रहेंगे और सब लोग एक साथ हंसेंगे और मजा करेंगे। ऐसा बोल के वो अपने इंपीरियल स्वॉर्ड से इंपीरियल अटैक करता है। ये अटैक इतना खतरनाक होता है कि यहाँ पे आधा स्टेडियम डिस्ट्रॉय हो चुका होता है और यहाँ पे बहुत सारे लोग एकदम से हार चुके होते हैं। लेकिन इसी मौके का फायदा उठा के हमारे महोदय इसके पीछे आते हैं और अपना टाइम मैजिक लगा के इसको एक टाइम लूप में बंद कर देते हैं और इसके ऊपर वो मल्टीपल टाइम के सील लगाते रहते हैं। कॉर्नर के ऊपर वो कम से कम 10 से 12 सील लगाते हैं और ये इंपीरियल स्वॉर्ड के ऊपर भी 3-4 सील लगा देते हैं और बोलते हैं कि मैं तुम्हें अभी सील अप करके बंद कर दूंगा, भले ही इससे हमें हमारा इंपीरियल स्वॉर्ड खोना पड़े जो कि एक नेशनल ट्रेजर है, लेकिन हमें तुम्हें रोकना है। उसके बाद महोदय अपना मैजिक मारते हैं और वो इसको सील करके भगा देते हैं वहां से। और फिर महोदय बोलते हैं कि अभी मुझे लगता है कि अगला विजर्ड किंग मुझे ही बनना पड़ेगा। यहाँ पे हमारे सारे के सारे कैरेक्टर्स एकदम से जवान दिखते हैं। यामी तो मुझे बहुत कूल लग रहा था और तो और बड़ी बहन गोलन भी एकदम कूल लग रही थी, उसका हेयर स्टाइल भी बहुत छोटे बाल वाला था इस वक्त। फिर इसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारे क्लोवर किंगडम में दस साल के बाद हम प्रेजेंट टाइम में होते हैं, जहां पे एक टूर्नामेंट चल रहा होता है और ये टूर्नामेंट में जो भी बंदा जीतता है वो ऑलमोस्ट हर बार महोदय बन जाता है। तो ये टूर्नामेंट में डेफिनेटली आस्था तो अपना पार्टिसिपेट करने वाला है, लेकिन ये जो टाइम है ना, ये असल में वो टाइम है जब हमारे महोदय एक छोटे बच्चे बन चुके हैं और वो छोटे बच्चे बन के मस्त क्राउड के साथ बैठ के देख रहे होते हैं ये टूर्नामेंट को। मीनवाइल इस टूर्नामेंट के कमेंटेटर्स होते हैं हमारा क्लाउस और तो और मिमोसा, और हमारे सारे के सारे ब्लैक बुल्स के लोग आराम से क्राउड में बैठ के देख रहे होते हैं। तभी पहला कॉम्पिटिटर बाहर आता है जो कि होता है यूनो। यूनो को देख के सारी लड़कियां पागल हो जाती है, बोलते हैं यस यूनो आ गया है। यहाँ तक कि हमारी वेनिसा भी बोलते हैं यूनो आ चुका है और हम सब भूल कैसे सकते हैं, हमारी चामी तो यूनो की बहुत बड़ी फैन है, तो वो पागल हो जाता है, उसको चेयर करती रहती है। तभी मिमोसा बोलती है कि काश यहाँ पे आस्था भी होता, लेकिन आस्था तो इस वक्त बाहर है क्योंकि उसे डीमंस के बारे में स्टडी करना है। उसी वक्त वो बोलती है कि यूनो का ओपोनेंट होने वाला है, ये बंदा कौन है, द मास्क्ड वन। और ये जो बंदा आता है इसने एक मास्क पहन के रखा होता है और इसको देख के हमारे महोदय स्माइल करने लगते हैं और तो और यूनो भी स्माइल करता है क्योंकि ये बंदा कोई और नहीं, आप सबका गेस एकदम बराबर है, ये हमारा आस्था ही है। आस्था फिर चल के आता है और सब लोग आस्था को देख रहे होते हैं, सोच रहे हो कि ये बंदा असल में कौन है। लेकिन इस वक्त मैं आप लोग को ये बोलना चाहता हूँ कि ये सीन का एनिमेशन बहुत अमेजिंग है। यहाँ पे हमारी मिमोसा बहुत क्यूट दिख रही होती है और तो और नोवेल के बारे में मैं क्या ही बोलूं, वो तो सबसे क्यूट है ही। उसके बाद इनका बैटल स्टार्ट होता है और यूनो अपना विंड मैजिक मारता है। तभी आस्था अपने ग्रिमरोर में से अपने बड़े वाले स्वॉर्ड को बाहर निकाल के इस विंड मैजिक को काट देता है। उसी वक्त सबको पता चल जाता है कि ये बंदा कोई और नहीं आस्था ही है। वेल, लेकिन इसी वक्त एंट्री लेता है कॉनर्ड। ये बंदा यहाँ पे कैसे आ गया? The twenty seventh wizard king यहाँ पे आ चुका है और उसके साथ चार पांच और लोग होते हैं। ये यहाँ पे आके बोलता है कि गाइस it's show time, ऐसा वो बोलता है और उसके साथ तीन और लोग होते हैं। एक होता है हमारा ये दुबला पतला सा व्हाइट लक का बड़ा फॉर्म, ये बंदा लिटरली मुझे व्हाइट लक के जैसे ही दिख रहा है। उसके बाद ये नेक्स्ट बंदी होती है जो कि मेरी फेवरेट कैरेक्टर के जैसे दिखती है, जिसका नाम है एस डेथ। एस डेथ असल में अकामेगा किल एनिमे की मेन कैरेक्टर में से एक है, वो उसकी मेन विलन है। अगर आप लोग चाहते हो तो मैं वो एनिमे को कवर कर सकता हूँ। और ये same to same S death के जैसे दिखती है। और ये तीसरा बंदा होता है हमारा बुढ़ऊ। ऑफ कोर्स एक बुढ़ऊ को तो यहाँ पे होना ही था। तभी हमारा ये अडल्ट व्हाइट लक बोलता है कि मैं मेरा बैरियर मैजिक यूज करने वाला हूँ और वो बोलता है बैरियर मैजिक वुडू शंग्रिला, ऐसा वो बोलता है। और तभी अचानक से आसमान में मल्टीपल बैरियर्स बनने लगते हैं और ये देख के सब लोग समझ जाते हैं कि इन लोग के ऊपर हमला हो रहा है। यहाँ तक कि हमारा मशरूम बॉय बोलता है ये मैजिकल पावर तो बहुत ही इमेंस है, ये क्या हो रहा है। और तभी कॉर्नर बोलता है कि मेरे हाथ में ये इंपीरियल स्वॉर्ड है और आज मैं इस कंट्री को चेंज करने वाला हूँ, ऐसा बोल के वो अपने इंपीरियल स्वॉर्ड को एक्टिवेट करता है। तभी हर जगह पे बहुत सारे लाइट के रेज निकलने लगते हैं और उसी वक्त जो भी लोग यहाँ पे खड़े होते हैं उन सबकी मैजिकल एनर्जी धीरे धीरे कम होने लगती है और सब लोग अपने घुटनों पे गिर जाते हैं। यहाँ तक कि हमारे छोटे महोदय भी गिर जाते हैं। तभी ही कॉर्नर उनके पीछे आता है और बोलता है हाँ बाय द वे अगर वीडियो में मजा आ रहा है तो सब्सक्राइब कर लो यार। हम लोग का गोल है कि हमें इस साल के एंड के पहले एक लाख पचास हजार सब्सक्राइबर्स तक पहुंचना है, तो कर दो सब्सक्राइब ताकि हम पहुंच जाए वहां तक। और तो और मेरा डिस्कॉर्ड और इंस्टाग्राम का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप लोग मुझे वहां फॉलो कर सकते हो। तो अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। जूलियस, तुम इतने कमजोर हो गए हो मुझे पता नहीं था, लेकिन फिर भी तुम मेरे इतने छोटे से अटैक की वजह से भी तुम अपने घुटनों पे गिर गए हो। तुम तो बहुत ज्यादा बेकार बन चुके हो यार, मुझे अभी भी यकीन नहीं हो रहा है कि तुमने मुझे रिप्लेस किया है। तभी कॉर्नर बोलता है कि मैंने हर एक चीज देखी है कि तुम कैसे एल्व्स से हार चुके थे, तुम लिटरली एक यूजलेस विजर्ड किंग थे। उसी वक्त हमारी ये पिंक बाल वाली एस डेथ बोलती है कि मैं मेरा मैजिक यूज करने वाली हूँ, मेरे सोल्जर्स ये टाइम है डोमिनेट करने का। और तभी ही वो यूज करती है उसका लीजन मैजिक गहना गेम, और वो ये मैजिक यूज करते हैं और उसी वक्त एक बड़ा सा चेस बोर्ड खुलता है और उसमें से मल्टीपल सोल्जर्स नीचे गिरने लगते हैं और ये लोग पूरे के पूरे स्टेडियम को डिस्ट्रॉय करने लगते हैं। तो यहाँ से सारे लोग अपनी जान बचा के भाग रहे होते हैं। तभी ही महोदय बोलते हैं कि कॉर्नर तुम क्या कर रहे हो, तुम्हें ये सब रोक देना चाहिए। लेकिन उसी वक्त इसमें से एक सोल्जर एक बुढ़ऊ के ऊपर हमला करने वाला होता है। तभी आस्था वहां पे आता है और वो अपने स्वॉर्ड से इस स्टील वाले सोल्जर को खत्म कर देता है। और इस सीन में भाई आस्था की बॉडी क्या लग रही होती है, आस्था लिटरली एक गीगा चैट बन चुका है इस वक्त। फिर आस्था भागता है और वो मल्टीपल अटैक में बहुत सारे सोल्जर्स को मार रहा होता है। मीनवाइल मिमोसा और तो और क्लाउस ये लोग सब लोग को वहां से इवैक्यूएट करा रहे होते हैं, लेकिन क्लाउस अपने मैजिक के साथ ये बैरियर को तोड़ नहीं पाता है। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि आस्था यहाँ पे मल्टीपल स्टील सोल्जर से लड़ रहा होता है और यूनो भी उसकी मदद कर रहा होता है। तभी वहां पे नोवेल आती है और वो भी अपना मैजिक यूज करके इन लोग की मदद करना स्टार्ट करती है। तो आस्था और नोवेल दोनों ही एक दूसरे पर टकरा जाते हैं और नोवेल शर्माने लगती है। ये सीन में ये दोनों बहुत ही क्यूट लगते हैं, ये लोग एकदम परफेक्ट कपल है यार। आप में से कौन कौन चाहता है कि आस्था और नोवेल को एक साथ हो जाना चाहिए? मैं तो भाई चाहता हूँ ऐसा। उसके बाद आस्था और नोवेल मस्त पार्टनरशिप करके यहाँ पे मल्टीपल स्टील रोबोट्स को काटने लगते हैं और आस्था इन सबको धड़ाधड़ डिस्ट्रॉय करता रहता है। भाई क्या एनिमेशन है ये वाले मूवी का, मुझे तो बहुत पसंद आ गया। उसी वक्त ये तीनों लोग यहाँ पे उड़ के आते हैं और तभी ही महोदय इनको देख के बोलते कि नहीं ये तो एकदम इम्पॉसिबल है, ये तीनों लोग जिंदा कैसे हैं। तभी कॉर्नर बोलता है कि हाँ ये लोग है पुराने विजर्ड किंग्स जिनको किंगडम ने निकाल दिया था। तो क्या इसका ये मतलब है कि इस वक्त यहाँ पे पांच पांच विजर्ड किंग्स है, जिसमें से चार लोग ईवल है और एक हमारे असली महोदय जो छोटे हो चुके हैं। ब्रो ये मूवी तो इंसेन है। तभी ये तीनों पुराने विजर्ड किंग बोलते हैं कि आह ये बंदे के अंदर तो बिल्कुल भी मैजिकल पावर नहीं है, ये हमारा क्या ही बिगाड़ेगा। तभी हमें दिखाते हैं कि कैसे कॉर्नर ने इन लोग को रिवाइव किया था। वो बोलता है कि उसने इंपीरियल स्वॉर्ड के मैजिक को यूज किया और इन तीनों लोगों को वापस से अनसील करके रिवाइव कर दिया था। तभी ही अडल्ट लक वाले महोदय आस्था के ऊपर अपना बैरियर मैजिक से हमला करते हैं, लेकिन आस्था अपने स्वॉर्ड से उनके अटैक को तोड़ देता है। तो वो बोलता है ओके तो तुम्हारे पास एक ऐसी मैजिक है जो कि मेरे मैजिक को डिस्ट्रॉय कर सकती है। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारा मशरूम बॉय हमला करता है कॉर्नर के ऊपर, लेकिन तभी ही महोदय बोलते हैं कि नहीं मशरूम बॉय तुम यहाँ से भाग जाओ, तुम्हें कॉर्नर के सामने नहीं आना चाहिए। उसी वक्त हमें दिखाते हैं कि कॉर्नर अपने आंखों से मशरूम बॉय के ग्रिमरोर को देखता है और बोलता है तुम्हारा मैजिक तो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, ये मेरे बहुत काम में आएगा। यहाँ पे इसने क्या किया मुझे नहीं समझा, लेकिन तभी वो भाग के जाता है और हमारे मशरूम बॉय के ऊपर हमला करता है। मीनवेल हमारे बुढ़ऊ महोदय बोलते हैं कि ओए अडल्ट लक तू इसको ज्यादा टॉर्चर मत कर, इसे एक सिंगल अटैक में मार दे, ये हमारे किंगडम का ही बंदा है तो हमें इसे एक पेनलेस देना है। उसी वक्त हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे आस्था इन लोग से लड़ रहा होता है कि तभी महोदय बोलते हैं कि अभी तक हम नहीं हारे हैं, और तभी एंट्री होती है यामी की। यामी वहां पे एंट्री लेके यूज करता है dark magic dark cloak lightless blade storm, और ये अटैक का एनिमेशन बहुत सही होता है, लेकिन इस अटैक को भी सारे के सारे पुराने महोदय डॉज करके निकल लेते हैं। और उसी वक्त एंट्री होती है हमारे बाकी सारे के सारे विजर्ड किंग के स्क्वाड कैप्टन्स की। यहाँ पे सब लोग होते हैं, बस तीन लोग नहीं होते हैं। उनमें से एक होता है हमारा कैप्टन वेंजेंस, दूसरा होता है हमारा जैक द रीपर और तीसरी होती है चारोलेट। चारोलेट यहाँ पे क्यों नहीं थी यार, मुझे उसे देखना था। और उसी वक्त जैसे ही यहाँ पे हमारा प्रिंगल्स बॉय आता है तो वो कॉर्नर को देख के बोलता है कि कॉर्नर तुम यहाँ पे क्या कर रहे हो। तभी फिनरल यहाँ पे आके अपना स्पेशल मैजिक यूज करके महोदय को और तो और आस्था को यहाँ से टेलीपोर्ट करके एक सेफ जगह पे लेके जाता है, जो कि ये स्टेडियम के अंदर ही होता है। तभी महोदय यामी को बोलते हैं, यामी तुम एक काम करो, तुम जाओ ब्रांच जीरो में, वहां जाके तुम ने, ने, नेरो से मिलो और उसको बोलो कि हमें उसके सीलिंग मैजिक का यूज पड़ेगा यहाँ पे, और तो और वो जो मैजिकल टूल पे काम करे उसका भी हमें यूज पड़ेगा। तो या, यामी तो यामी बोलता है कि नहीं मैं नहीं जा सकता, लेकिन मैं इस काम के लिए आस्था को भेज सकता हूँ। तो फिनरल तुम आस्था को लेके जाओ वहां पे। तो उसी वक्त आस्था बोलता है नहीं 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 सर, मुझे यहाँ पे बैठ के लड़ना है। लेकिन तभी यहाँ पे ये बुढ़ऊ वाला बंदा अपना आइस मैजिक यूज करके इन लोग के ऊपर अटैक करना स्टार्ट करता है। तो यामी निकलता है और इस बुढ़ऊ वाले विजर्ड किंग से लड़ना स्टार्ट करता है। और ये सीन का भी एनिमेशन बहुत अमेजिंग होता है। यामी अपने स्वॉर्ड से इसके आइस को कट करता है, लेकिन बुढ़ऊ उसे क्या डॉज करता है। अगर आप लोग ने एक गेम खेला होगा जिसका नाम है सेकिरो, ये गेम में फाइनल बॉस का नाम है स्वॉर्ड सेंट इशीन। ये सेम टू सेम उसके डॉज के जैसा बुढ़ऊ ने ये सीन को डॉज किया था और ये देख के मुझे उस गेम की याद आ गई। ये मेरे फेवरेट गेम में से एक है गेम। बाय the way मेरे जो फेवरेट गेम्स है ना वो सबके सब फ्रॉम सॉफ्टवेयर नाम की कंपनी ने बनाए हैं, तो मैं इसीलिए उन गेम्स का बहुत रेफरेंस देता हूँ आप लोग को। जैसे उन लोगों ने गेम्स बनाए हैं Dark Souls, Elden Ring, Bloodborne, Sekiro, Demon Souls, ये सारे के सारे गेम्स उन्होंने बनाए हैं। मैं यहाँ पे कंपेयर करने के लिए इस डॉज को मेरे एडिटर शान को बोल दूंगा कि वो यहाँ पे उस सीन को दिखा देंगे आप लोग को, तो आपको समझ आएगा मैं किस चीज की बात कर रहा हूँ। तभी तभी या, यामी यहाँ पे बुढ़ऊ से फाइट करते हुए बोलता है कि अरे आस्था तुम फटाफट यहाँ से निकलो। तो उसी वक्त फिनरल अपना पोर्टल खोलता है और नोवेल यहाँ पे आती है और वो आस्था को धक्का मार के लेके जाती है इस पोर्टल के थ्रू। मीनवेल हमें दिखाते हैं यहाँ पे हम हमारा ये महोदय का दूसरा बंदा जिसके पास एक और स्पेशल मैजिक होता है वो यहाँ पे आके अपना पोर्टल खोल के यहाँ के लोगों को बाहर निकाल रहा होता है एक एक करके। मीनवेल हमारा white luck adult white luck के साथ लड़ता रहता है। ये सीन में तो भाई दोनों के दोनों के दोनों लोग अपने भाई भाई जैसे ही दिखते हैं। आप लोग बोलो कि ये क्या दोनों सेम दिखते हैं कि नहीं। और हाँ, हमारा ये बैरियर वाला बॉय व्हाइट लक के अटैक को रोक देता है। मीनवाइल यामी अपने डार्क मैजिक से इसके आइस मैजिक के ऊपर हमला कर रहा होता है। यहाँ तक कि हमारा लायन बॉय भी यहाँ पे अटैक कर रहा होता है, लेकिन ये बंदे के जो मैजिक होता है बुढ़ऊ अपने एक आइस के सर्कल के ऊपर खड़ा होता है। ये सीन बहुत खतरनाक दिखता है। तभी ही महोदय बोलते हैं कि जो हमारा ये बंदा है कॉर्नर, इसके हाथ में जो ये इंपीरियल स्वॉर्ड है उसके अंदर बहुत सारे लोग की मैजिकल पावर है और इंपीरियल स्वॉर्ड की ये खासियत है कि वो लोगों के मैजिक को अपने अंदर स्टोर कर सकती है और वो एक साथ वो मैजिक को बाहर निकाल सकती है। तो अगर इस बंदे ने इस इंपीरियल स्वॉर्ड की पावर को एक साथ यूज कर दिया तो हमारा पूरा क्लोवर किंगडम डिस्ट्रॉय हो सकता है। और तभी ये बंदा कॉर्नर अपना की मैजिक यूज करता है और मल्टीपल गेट्स खोलता है, लेकिन उसी वक्त यहाँ पे आ जाते हैं हमारे चोटी वाले बाबा और तो और fire boy, I mean lion boy. तभी कॉर्नर बोलता है कि अरे नोजेल और फ्लेगोयन, तुम लोग तो बहुत स्ट्रांग हो गए हो, बहुत टाइम के बाद देख रहा हूँ तुम लोग को तो मैं। तभी हमें अगले सीन में दिखाते कि यहाँ पे हमारे सारे के सारे कैप्टन्स लड़ रहे होते हैं इन सब लोगों से। हम हमारी स्लीपिंग लड़ रही होती है ये पिंक वाली एस डेथ के साथ, और सब लोग ऐसे ही लड़ रहे होते हैं और इनकी फाइट मस्त चल रही होती है। क्या एनिमेशन होता है, मैं ये बोल बोल के थक चुका हूँ। लेकिन तभी ही हमारा कॉनर्ड अपना इंपीरियल स्वॉर्ड उठाता है और उसको जमीन में घुसेड़ देता है और इसके साथ खतरनाक मैजिक अटैक होता है यहाँ पे। और वो बोलता है ये जो स्टेडियम है ना, ये असल में एक इंपीरियल पॉइंट है जहां पे मैजिकल पावर बहुत ज्यादा है और इसीलिए मैंने इस स्टेडियम को ही पूरा का पूरा एक वेपन बना दिया है। ऐसा बोल के वो पूरे स्टेडियम को कन्वर्ट करता है एक उड़ते हुए फ्लाइंग फोर्ट्रेस में। और ये सीन बहुत खतरनाक होता है और वो सब लोग को सील कर देता है इसके अंदर। मीनवाइल हमें दिखाता है कि यहाँ पे हमारे हीरोज पहुंच चुके होते हैं ब्रांच नंबर जीरो के पास और तभी फिनरल बोलता है कि चलो आस्था हम इसके अंदर जाते हैं। ऐसा बोल के वो गेट को खोलता है पासवर्ड से। तभी वहां पे एक ग्रीन बाल वाली बंदी आती है और वो बोलती है तुम लोग मेरे साथ चलो। ऐसा बोल के वो उन लोग को अंदर लेके जाती है। तभी हमें दिखाते हैं कि नैरो ने यहाँ पे चश्मा पहन के रखा होता है। नैरो बहुत कूल लग रही होती है यहाँ पे। तो नैरो इन लोग को लेके जाती है अंदर वाले रूम में और बोलती है कि मेरे को हर एक चीज पता चल चुकी है और मैं तुम लोग को ये मैजिकल टूल के पास लेके जा रही हूँ। इसके ऊपर इस वक्त हमारी मैड साइंटिस्ट एक्सपेरिमेंट कर रही है। तभी आस्था नैरो को बोलता है कि नैरो तुम तो यहाँ पे पांच सौ साल से हो, तो तुम्हें पता है कि वो लोग कौन है जो जिन लोगों ने हमला किया हमारे ऊपर। तभी नैरो बोलते हैं कि उसे ज्यादा कुछ तो पता नहीं है, लेकिन वो बंदा जो इनका कैप्टन है वो असल में कॉनर्ड है और कॉनर्ड कोई और नहीं, वो है ट्वेंटी सेवेंथ विजर्ड किंग जो जूलियस के पहले विजर्ड किंग था। तो ये सुन के आस्था को शौक लगता है। वो बोलता है कि पुराने विजर्ड किंग हमारे ऊपर हमला क्यों कर रहे हैं। तभी नैरो बताती है कि जो पुराने विजर्ड किंग थे वो सबसे स्ट्रॉन्ग थे किंगडम के अंदर और सब लोग उनकी हमेशा तारीफ करते थे। उनके पास की मैजिक था। की मैजिक एक ऐसा मैजिक है जिसकी वजह से वो कोई भी चीज को खोल सकते हैं या बंद कर सकते हैं। और तो और उनके पास एक और मैजिक था इसके साथ कि वो किसी का भी मैजिकल पावर को अपने अंदर खींच सकते हैं और उसे यूज कर सकते हैं। वो किसी की भी मैजिक को चूस सकते हैं। वो इतने खतरनाक है, इसीलिए वो हमेशा सबसे स्ट्रॉन्गेस्ट और सब लोग उनकी बहुत इज्जत करते थे। लेकिन एक दिन उन्होंने किंगडम के अगेंस्ट जाने की सोची और तभी उन्होंने यूज किया द वेरी फर्स्ट महोदय का इंपीरियल स्वॉर्ड। और इंपीरियल स्वॉर्ड एक ऐसा मैजिकल टूल है जो किसी को भी सील कर सकता है। वो उसके अंदर मैजिकल पावर सील हो जाती है और वो अपने अंदर स्टोर हो हो के एक साथ तुम सारी की सारी मैजिकल पावर को अनलीश कर सकते हो। ये बंदा कॉनर्ड इतना स्ट्रांग था कि इसको हमारे सारे के सारे मैजिक कैप्टन्स भी नहीं हरा पा रहे थे और तो और महोदय भी नहीं हरा पा रहे थे। इसीलिए महोदय ने अपना दिमाग लगा कि इसको सील कर दिया था। तुम समझ सकते हो कि इसको हराना ऑलमोस्ट इंपॉसिबल है, कोई इसको नहीं हरा पा रहा था, इसलिए महोदय को इसको सील करना पड़ा। उसके बाद नैरो अपना इनवर्स रिलीज मैजिक यूज करती है और वो अंदर वाले रूम में जाती है और इनको बोलती है कि अभी हम लोग वो मैजिकल आइटम के पास पहुंच चुके हैं जिसके ऊपर हमें हमें काम करना था। ऐसा बोल के वो उन लोग को लेके जाती है एकदम से इंसेन जगह पे जो एकदम से सिक्योर्ड प्लेस होता है। वो बोलते हैं ये जो मैजिकल आइटम है ये किसी भी चीज को सील कर सकता है, तो हम लोग इसको यूज करेंगे कॉनर्ड को सील करने के लिए। ऐसा बोल के वो लोग अंदर पहुंचते हैं और नैरो वो गेट खोलती है, लेकिन तभी ही हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे कॉनर्ड पहले से ही खड़ा होता है और वो बोलता है कि तुम लोग मुझे इस खिलौने से रोकने वाले थे क्या। ऐसा बोल के वो उसको तोड़ देता है और वो सैली को फेंकता है इन लोग के ऊपर। लेकिन तभी ही आस्था अपने डीमन स्लेयर वाले स्वॉर्ड को बाहर निकालता है और हमला करना स्टार्ट करता है। लेकिन यहाँ पे कॉनर्ड आता है और वो एक सिंगल अटैक में आस्था को तोड़ देता है, नोवेल को तोड़ देता है और वो फिनरल के ऊपर हमला करता है। लेकिन फिनरल उसके अटैक को रोक देता है अपने स्पेशल मैजिक से। लेकिन फिर ये बंदा फिनरल को उठा के पटक देता है। उसके बाद ये यूज करता है आस्था के ऊपर कोई तो भी पर्पल मैजिक और उसको रोक देता है और बोलता है मैं जानता हूँ कि तुम कौन हो। ऐसा बोल के वो आस्था को सील कर देता है। फिर वो बोलता है कि अरे तुम तो नेरो हो ना, ऐसा बोल के वो जाता है आगे और बोलता है कि देखो मैं तुम्हारे दोस्तों के साथ क्या किया। ऐसा बोल के वो हमें ये दिखाता है कि उसने असल में हमारे मशरूम बॉय का मैजिक को कॉपी कर लिया होता है। उसके बाद वो दिखाता है कि उसने हमारे सारे के सारे मैजिक नाइट्स के कैप्टन्स को डिस्ट्रॉय कर दिया और पूरा पूरा क्लोवर किंगडम इस वक्त जल रहा होता है और डिस्ट्रॉय हो चुका होता है। यहाँ पे हमारी पिंक कलर की एस डेथ पूरे किंगडम को जला चुकी होती है और यहाँ पे सब लोग का मैजिकल पावर ये लोग चूस रहे होते हैं और वो सब का सब खींच रहा होता है ये इंपीरियल स्वॉर्ड और इसी तरह से पूरा पूरा क्लोवर किंगडम डिस्ट्रॉय हो रहा होता है। फिर ये लोग बोलते हैं हमारे कैप्टन के साथ क्या हुआ, तभी यही दिखाता है कि कैप्टन यामी को ये लोगों ने बंदी बना के रखा है और ऐसी बाकी सारे के सारे कैप्टन को बंदी बना के रखा है और सबको डिस्ट्रॉय कर दिया है। तो नोवेल देखती है कि उसके भाई की हालत बहुत खराब हो चुकी है तो उसका ऑलमोस्ट दिल टूट जाता है। तभी ये बोलता है कि अरे तुम तो सिल्वा फैमिली की सबसे छोटी वाली बच्ची हो ना, तुम्हारा मैजिक के बारे में मुझे पता है, तुम उसी की बेटी हो ना अलीसार सिल्वा की। फिर वो बोलता है कि तुम्हारा भाई कितना पथेटिक है, वो तो कुछ कर भी नहीं सका, अपनी छोटी बहन को नहीं बचा पाया। तो ये सब सुन के नोवेल को बहुत गुस्सा आता है और वो कॉनर्ड के ऊपर अपना सी ड्रैगन रोर यूज करती है। तो कॉनर्ड उसके अटैक को रोक देता है और बाद में वो नोवेल के ऊपर हमला करता है। लेकिन ये सब जब आस्था देखता है तो उसे बहुत गुस्सा आता है। फिर कॉनर्ड बोलता है कि आह तुम्हारा वाटर मैजिक तो बहुत प्योर है, मुझे ये मैजिक चाहिए। ऐसा बोल के वो नोवेल के ग्रिमरोर को लॉक कर देता है और उसके बाद उसके मैजिक को अपने अंदर खींच लेता है। तो इसका ये मतलब है कि ये बंदा लोगों के मैजिक को लॉक कर सकता है। व्हाट? तो क्या अभी नोवेल के पास मैजिक खत्म हो गया? मुझे नहीं पता। वो नोवेल के सारे के सारे मैजिक को चूस लेता है और नोवेल बेहोश होने लगती है। लेकिन ये सीन इनफ था आस्था को गुस्सा दिलाने के लिए। आस्था खड़ा होता है गुस्से में और बोलता है कि तूने क्या किया मेरी नोवेल को। लेकिन उसी वक्त कॉनर्ड यूज करता है नोवेल का magic, water magic, sea dragon roar, और ये अटैक आस्था को डिस्ट्रॉय कर देता है ऑलमोस्ट से। तभी आस्था गुस्से में बोलता है कि नोवेल का मैजिक उसे वापस दे दे। ऐसा बोल के वो अपने डीमन फॉर्म में आता है और वो हमला करना स्टार्ट करता है कॉनर्ड के ऊपर। लेकिन कॉनर्ड अपने मल्टीपल की मैजिक से डोर खोल खोल के आस्था के ऊपर डिफरेंट टाइप के अटैक्स करता रहता है। तो आस्था उन सारे अटैक को अपने डीमन स्लेयर वाले स्वॉर्ड से डिस्ट्रॉय करता रहता है। तो वो बोलता है अच्छा तो तुम्हारे पास एंटी मैजिक वाली ताकत है, ये तो बहुत सही है। उसके बाद के लोग आगे बढ़ते हैं और इस जगह बहुत खतरनाक फाइट कर रहे होते हैं। लेकिन कॉनर्ड आस्था के ऊपर पाइप वाला मैजिक यूज करता है और पाइप फेंकता है आस्था के ऊपर और यहाँ पे आस्था पूरी तरह से डिस्ट्रॉय होने लगता है और कॉनर्ड बहुत ज्यादा ओवर पावर्ड होता है। लेकिन आस्था अपने डीमन वाले मैजिक से इस सबको तोड़ के आगे निकलता है और कॉनर्ड आस्था के ऊपर लाइटनिंग मैजिक यूज करता है, पॉइजन मैजिक यूज करता है, वो पता नहीं क्या क्या यूज करता है आस्था के ऊपर। वो तो यहाँ पे लिटरली हमारे वर्ल्ड डीमन का मैजिक भी यूज करता है। व्हाट? यहाँ पे वो दूसरे टाइप के वर्ल्ड के लोगों को भी लेके आता है, लेकिन आस्था फिर अपने डीमन डिस्ट्रॉय स्वॉर्ड को लेके आता है और ये सारे मैजिक को गायब करता है। तो बोलता है वाओ वंडरफुल, तुम्हारे पास सिर्फ एंटी मैजिक की ताकत नहीं है, तुम्हारे पास सिर्फ ऐसी ताकत नहीं है जो मैजिक को डिस्ट्रॉय कर सकती है, तुम्हारे पास ऐसी भी ताकत है जो मैजिक से बने हुए चीजों को भी डिस्ट्रॉय कर सकती है। मुझे ये मैजिक चाहिए, पर मैं अभी नहीं लूंगा इसे, मैं इसे बाद में लूंगा तुमसे, क्योंकि मैं तुमसे बात करना चाहता हूँ। तो आस्था क्या तुम मेरा साथ दोगे, मुझे ज्वाइन कर लो। फिर वो बोलता है कि जो पहले विजर्ड किंग ने अपना मैजिक टूल बनाया था इंपीरियल स्वॉर्ड, वो मेरे की मैजिक के साथ बहुत ही ज्यादा मैच करता है। इस स्वॉर्ड को बनाया गया था ताकि ये बहुत सारे इंसेन मेजेस और हीरोज की ताकत को अपने अंदर स्टोर कर सके, ताकि वो हम फ्यूचर जनरेशन के लोग को दिखा सके। और ये सारे के सारे विजर्ड किंग के मैजिक और उनके विजडम को भी स्टोर करके रखता है। और तो और उनके सोल के एक हिस्से को भी स्टोर करके रखता है ताकि हम कभी भी क्राइसिस में उनके सोल को यूज कर सके। और तो और ये सारा का सारा मैजिक अपने अंदर एब्जॉर्ब करके उसे स्टोर करके एक साथ अनलीश कर सकता है। तो तुम समझे ये कितना खतरनाक है, एक कंपाउंड मैजिक बन के सबको एक साथ अनलीश करेगा। और मेरा गोल है कि मुझे ये मैजिक को इस अर्थ के वेन के अंदर रिलीज करना है ताकि ये पूरा पूरा एरिया डिस्ट्रॉय हो जाए, पूरा कॉन्टिनेंट डिस्ट्रॉय होके एक भी सिटीजन यहाँ पे नहीं बचे। तुम टेंशन मत लो, ये इंपीरियल स्वॉर्ड जो है ना ये लोगों के सोल को अपने अंदर स्टोर करके रख सकता है। तो मैं चूज करूंगा उसमें से कुछ कुछ लोगों के सोल को जिन लोग को मैं वापस से रिवाइव करूंगा, और उन लोग को रिवाइव करने के बाद, बाद मैं एक ऐसी दुनिया बनाऊंगा जिसके अंदर सब लोग एक बराबर होंगे और सब लोग एक दूसरे के साथ हंस सकेंगे। और तुम भी इसी नई दुनिया में रहना चाहते हो ना मेरे साथ। इस दुनिया में कोई भी ऐसा नहीं होगा जो किसी को भी डिसलाइक करेगा कि उसके पास मैजिक नहीं है, ये ये नहीं है, वो नहीं है। ये एक परफेक्ट बैलेंस दुनिया होने वाली है। तो तुम्हें कैसा लग रहा है आस्था? तुम्हारे साथ तो ऐसा पहले ही हो चुका है, तो आ जाओ मेरे पास, मुझे ज्वाइन कर लो। और तभी आस्था को याद आता है कि उसकी भी इच्छा थी कि उसको एक ऐसी दुनिया बनाए जहां पे सब लोग एक बराबर हो और सब लोग एक दूसरे के साथ हंस खेल सके। लेकिन तभी आस्था बोलता है कि नहीं, ये मेरी वाली दुनिया नहीं है। एक विजर्ड किंग का काम है कि वो अपने किंगडम को बचा के रखे, अपने लोगों को बचा के रखे, न कि उनको डिस्ट्रॉय करे। तुम एक विजर्ड किंग नहीं हो, ऐसा बोल के आस्था इसके ऊपर हमला करना स्टार्ट करता है और वापस से इन लोग की फाइट स्टार्ट होती है। लेकिन ये बंदा अपना की मैजिक यूज करता है और उससे वापस से सी ड्रैगन रोड क्रिएट करके आस्था के ऊपर हमला करता है। लेकिन आस्था अपने मैजिक से इसको काट के आगे बढ़ता है इसके ऊपर हमला करने के लिए। और ये सीन का एनिमेशन वापस से गॉड टियर का होता है। लिटरली ये मूवी बहुत सही है। यहाँ पे आस्था मल्टीपल अटैक करता है इस बंदे के ऊपर और ये बंदा अपने की मैजिक को यूज करता रहता है। लेकिन उसी बीच में आस्था इस बंदे के गाल को हल्का सा काट देता है और ये इसका ट्रिगर पॉइंट होता है कि ये बंदा अपना फ्लेम मैजिक अनलीश करता है और उसके बाद ये आस्था को तोड़ने लगता है। मल्टीपल मैजिक अटैक मारता है आस्था के ऊपर, आस्था डिस्ट्रॉय होकर नीचे गिर जाता है। तभी ये बोलता है आस्था अब तुम चूज करो तुम्हें क्या चाहिए। ऐसा बोल के ये अपने पीछे हजारों डोर खोल देता है। बोलता है कि तुम मेरे साथ आना चाहते हो कि मरना चाहते हो, जल्दी बताओ। ऐसा बोल के वो मल्टीपल अटैक करना स्टार्ट करता है आस्था के ऊपर। आस्था इन सब अटैक को रोक नहीं पाता है, उसे ये सारे के सारे अटैक पड़ रहे होते हैं। और इसके साथ हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि आस्था की बॉडी पूरी तरह से डिस्ट्रॉय हो चुकी होती है, उसके मुंह से खून निकल रहा होता है। फिर वो बोलता है कि आस्था अब तुम गिव अप कर दो, तुम लिटरली मेरे जैसे हो, तुम और मैं एक ही हैं। तो आस्था बोलता है वेलकम मैजिक, उसे वापस दे दे। फिर आस्था बोलता है कि गिव अप नहीं करना, यही मेरा मैजिक है। तो ये सुन के कॉनर्ड को झटका लगता है। उसी वक्त आस्था ग्रीन कलर के स्पिरिट में कन्वर्ट होकर वहां से गायब हो जाता है। तभी हमें दिखाते हैं कि असल में फिनरल ने आस्था को यहाँ से गायब कर लिया होता है और ये लोग यहाँ से निकलने का प्लानिंग कर रहे होते हैं। लेकिन तभी यहाँ पे यूनो एंट्री ले, लेता है ग्रीन गर्ल के साथ। तो ग्रीन गर्ल यहाँ पे आने के बाद हमारी मैड साइंटिस्ट को दो पोशन देती है और वो खटाखट दो, दोनों पोशन ढकेल लेती है। फिर इसके बाद यूनो अपना मल्टीपल अटैक करता है कॉनर्ड के ऊपर और इनकी फाइट वापस से स्टार्ट होती है। इस सीन में यूनो के गाल को भी चोट लग चुकी होती है और यूनो के गाल से खून निकल रहा होता है, लेकिन कॉनर्ड चल चल के आ रहा होता है आस्था के पास। तभी यहाँ पे हमारी ये ग्रीन बाल वाली बंदी अपना थ्रेड मैजिक यूज करती है और कॉनर्ड को पकड़ लेती है और यही इनका चांस होता है जिसमें हमारी नेरो फटक से पीछे से आती है और वो यूज करती है सीलिंग मैजिक इटर्नल प्रिजन। ये यूज करके वो कॉनर्ड को ऑन the spot वहां पे रोक देती है और उसको लगता है कि सब कुछ हो गया, लेकिन ये बंदा अपना की मैजिक यूज करके फटाक से इसको खोलना स्टार्ट करता है। तभी ही यूनो बोलता है कि हमें यहाँ से निकलना पड़ेगा, ऐसा बोल के वो यहाँ से इन सब लोग को लेके निकल लेता है। फिर अगले सीन में हमें दिखाते हैं कि कॉनर्ड यहाँ से चल चल के जा रहा होता है और वो उसके अडल्ट व्हाइट लग से पूछ रहा होता है कितना परसेंट इंपीरियल स्वॉर्ड चार्ज हुआ है, तो वो बोलता है ट्वेंटी परसेंट। फिर वो बोलता है चलो ठीक है। फिर वो बोलता है कि मुझे एकदम परफेक्ट जगह पता है हमारे इस प्लान को अंजाम देने के लिए, और वो होगा एक ऐसे विलेज में जिसका नाम है हाजी, जिसके अंदर डीमन का सर पड़ा हुआ है। हम लोग वहां जाएंगे और वहां जाके इसे डिस्ट्रॉय करेंगे। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कॉनर्ड का बैक स्टोरी, जहां पे वो बोलता है कि उसका की मैजिक कंप्लीटली यूजलेस था पहले। जब तक वो किसी और की पावर को बोरो नहीं करता है तब तक उसका की मैजिक ऑलमोस्ट यूजलेस होता है। इसीलिए वो बोलता है कि गिव अप नहीं करना, मेरा खुद का मैजिक है, जो कि सेम चीज आस्था ने बोला होता है। इसीलिए कॉनर्ड अपने आप को आस्था के साथ कंपेयर कर रहा होता है बार बार। उसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि नोवेल सो रही होती है और उसकी आंखें खुलती है तो वो देखती है कि मिमोसा उसके साथ होती है। तभी वो पूछती है कि मैं कहाँ पे हूँ, तो मिमोसा उससे बोलती है कि तुम टेंशन मत लो, तुम गोल्डन डॉन के एक सीक्रेट हाइड आउट में हो जिसके बारे में बहुत कम लोग को पता है। तभी हमें, हमें मालूम पड़ता है कि यूनो यहाँ पे कैसे आया होता है, उसको यामी ने भेजा होता है यहाँ पे इन लोग की मदद करने के लिए। मीनवाइल आस्था यहाँ पे गुस्से में होता है कि वो कुछ नहीं कर पाया होता है। वो बोलता है कि हमें कुछ भी करके कॉनर्ड को रोकना पड़ेगा, क्योंकि अगर हमने उसे नहीं रोका तो वो कल शाम तक पूरे के पूरे क्लोवर किंगडम को डिस्ट्रॉय कर देगा। उसका प्लान वही है, उसने मुझे उसका प्लान बताया था। तभी ये सब सुन के यहाँ के सारे के सारे मैजिक नाइट्स बोलते हैं कि हम लोग क्या कर सकते हैं, हमारे सामने इतने सारे महोदय लोग जो खड़े हैं, चार विजर्ड किंग हमारे एनिमी बन के खड़े हैं, हम उनके सामने कुछ नहीं कर सकते। तो इस चीज का फायदा उठा के बुहा यहाँ पे आता है और वो बोलता है कि अरे हम कुछ कर नहीं सकते तो हमें यहाँ से भाग जाना चाहिए, क्योंकि भागना ही हम लोग के लिए सबसे बेस्ट होगा। इस सीन में मुझे बुहा के ऊपर बहुत गुस्सा आ रहा था और बुहा की ये बात सुन के सब लोग बोलते हैं कि हाँ तुम तो बराबर बात कर रहे हो, और ये सब चीज सब लोग सुन रहे होते हैं। तभी आस्था खड़ा होता है और बोलता है तुम लोग ये सब क्या बात कर रहे हो, यहाँ पे हमारे कैप्टन खत्म हो रहे हैं, हम लोग कोई नॉर्मल इंसान नहीं है, हम लोग मैजिक नाइट्स है, हमारा काम बनता है कि हमें हमारे किंगडम को बचाना है, और तुम लोग बोल रहे हो कि हम अपनी जान बचा के यहाँ से भाग जाए। अगर हम यहाँ से भाग गए तो हमारे किंगडम के सिविलियंस का क्या होगा, वो सब लोग तो खत्म हो जाएंगे। तुम लोग को इतना ही पता है कि तुम लोग इस वक्त जिंदा कैसे हो, क्योंकि तुम्हारे पहले जो लोग मैजिक नाइट्स थे और विजर्ड किंग थे उन लोगों ने अपनी जान की बाजी लगा के हम लोग के लिए इस किंगडम को बचाया है। तुम लोग के पैदा होने के पहले से मैजिक नाइट्स लड़ रहे हैं किंगडम के लिए, और अब जब हमारी बारी आई है तो तुम लोग कह रहे हो कि हम लोग हमारे किंगडम को अबेंडन करके भाग जाएं। तुम लोग को इतनी सी भी शर्म नहीं आती ऐसा बोलते हुए? हम लोग का कर्तव्य बनता है कि हमें अपने क्लोवर किंगडम को बचाना है, चाहे कितना ही बड़ा एनिमी यहाँ पे आ जाए, क्योंकि हम लोग है मैजिक नाइट्स, हम लोग के पास अथॉरिटी है, हम लोग के पास पावर है कि हम लोग लड़ सकते हैं। तो आस्था की ये स्पीच सुन के यहाँ पे सारे के सारे लोग इतना मोटिवेट हो गए थे कि नोवेल यहाँ पे मस्त खुशी खुशी आती है और आस्था को बोलते है कि आस्था तुम बहुत सही चीज बोल रहे हो, हम तुम्हारे साथ में है। और आस्था भाई ये सीन में बहुत बैडएस दिखता है। उसके बाद जब आस्था अपना बैलेंस खो के गिरने लगता है तभी यहाँ पे मिमोसा, नेरो और तो और यूनो आके आस्था को सपोर्ट करते हैं। उसके ठीक बाद जो होता है वो देख के मेरा दिल बहुत खुश हो गया। यहाँ पे एक एक करके ये सारे के सारे मैजिक नाइट्स आस्था को सैल्यूट करते हैं मैजिक नाइट वाले फॉर्म में, और ये सैल्यूट लोग उन्हीं को करते हैं जिन लोग को वो लोग अपना महोदय मानते हैं या तो कैप्टन मानते हैं। तो इस तरह से यहाँ पे ये लोगों ने फोरशैडो किया है कि आस्था इन लोग का नेक्स्ट विजर्ड किंग बन चुका है और ये लोगों ने अपना कैप्टन मान लिया है आस्था को। ये सीन भाई मुझे बहुत खुशी दिया था इस सीन ने। हर एक मैजिक नाइट यहाँ पे आस्था को सैल्यूट कर रहा होता है, यहाँ तक कि हमारी ये विंड स्पिरिट भी आस्था को सैल्यूट कर रही होती है। उसके बाद आस्था बोलता है चाहे कुछ भी हो जाए हम लोग अपने क्लोवर किंगडम को बचा के रहेंगे। इतने में हमें दिखाते हैं कि हम हमारा बूहा अपनी जान बचा के भाग रहा होता है, तो वो मेन गेट के पास जाता है और बोलता है मैं यहाँ से निकल लूंगा। उसी वक्त मेन गेट चलने लगता है और उसमें से निकलती है बड़ी बहन गोलन। यस, बड़ी बहन गोलन सही एकदम ठीक है। बड़ी बहन गोलन की एंट्री का मैं वेट कर रहा था भाई। और उनके पीछे आते हैं हमारे मशरूम बॉय और तो और ये बंदा जिसके पास स्पेशल मैजिक की ताकत है, और उसके पीछे होती है चारोलेट, हमारा कैप्टन वेंजेंस, और तो और जैक द रीपर। उसके बाद आस्था बड़ी बहन गोलन को देख के एकदम से खुश हो जाता है और बोलता है बड़ी बहन गोलन आप यहाँ पे आ गई हो, मैं बहुत खुश हूँ। तो वो बोलती है तू बड़ी बहन गोलन किसको बोल रहा है? वेल बाय the way मैं तो सिर्फ बस ट्रेनिंग कर रही थी और उसी वक्त ये लोग वहां पे आ गए मुझे लेने के लिए और मैं समझ रही कुछ ना कुछ खतरनाक चीज हो रही है। मीनवाइल कैप्टन वेंजेंस बोलते हैं कि वो और जैक द रीपर एक मिशन पे थे और तभी वहां पे हमारा मशरूम बॉय और स्पेशल मैजिक वाला बंदा आ गए थे इनको लेने के लिए और सेम चीज चार्लेट के साथ भी हो रही थी। तभी जैक द रीपर बोलता है कि उसने उसकी टीम के दो तीन लोग को भेजा है सर्वे करने के लिए और उन लोगों ने पता लगाया है कि हमारे सारे के सारे कैप्टन इस वक्त जिंदा है और वो लोगों को सिर्फ बंदी बना के रखा गया। तो ये सब सुन के चार्लेट के जान में जान आती है, वो खुश हो जाती है कि यामी एकदम से ठीक है। तभी महोदय बोलते कि अगर इन लोगों ने हमारे कैप्टन को किडनैप करके रखा है और वो उन लोग को जिंदा रख रहा है तो इसके पीछे कोई ना कोई रीजन तो होगा। तो तभी यह लोग बोलते हैं कि इसके पीछे रीजन ये है कि असल में वो लोग चाहते हैं कि वो लोग कैप्टन के अंदर सारी की सारी मैजिकल एनर्जी चूस ले और जैसे ही उनको सब मैजिकल एनर्जी मिल जाएगा तो वो उनके इंपीरियल स्वॉर्ड को चार्ज करके पूरे के पूरे कॉन्टिनेंट को डिस्ट्रॉय करेंगे। तो महोदय बोल तो फिर हमारा वेंजेंस बोलता है कि अच्छा अगर ऐसी बात है तो हमारे पास बहुत कम टाइम है इन लोग को बचाने के लिए। तभी यहाँ पे एंट्री ले, लेती है चामी और वो आस्था के मुंह पे अपना केक मार के बोलती है तुम ये केक खाओ फटाफट और अपने एनर्जी को हील अप करो। और उसके बाद यहाँ पे एंट्री लेते हैं एक एक करके सारे के सारे ब्लैक बुल्स के लोग और सबसे पहले यहाँ पे आती है हम सबकी फेवरेट वेनिसा। वेनिसा को देख के नोएल भागती है उसके पास उसको हक करने के लिए। तो भाई हमारे सारे के सारे ब्लैक बुल्स के लोग यहाँ पे है एक्सेप्ट फॉर हमारा जोकर बॉय और तो और बड़े बाल वाला बंदा। ये लोग बोलते हैं वो लोग असल में ट्रैप के अंदर फंस चुके हैं और हमें उनको बचाना पड़ेगा। तभी कैप्टन वेंजेंस बैठ के अपना प्लानिंग स्टार्ट करते हैं और यहाँ पे सब लोग बैठ के खाना खा रहे होते हैं ताकि वो लोग उनके मैजिकल एनर्जी को रिप्लेनिश कर पाए। तो तभी ही ये लोग बोलते हैं कि अगर इन लोगों ने वो इंपीरियल स्वॉर्ड को डिस्ट्रॉय कर दिया तो शायद से हर एक चीज वापस नॉर्मल हो जाएगी। यहाँ तक कि हमारे कैप्टन वेंजेंस भी बोलते हैं कि हाँ ये बात सच है कि अगर हमने उस स्वॉर्ड को डिस्ट्रॉय कर दिया तो सब कुछ सही हो सकता है। तो आस्था यहाँ पे तुम हमारे काम में आओगे। मीनवेल यहाँ पे सब लोग रेडी हो रहे होते हैं नेक्स्ट बैटल के लिए और वो लोग फटाफट चामी का खाना खा रहे होते हैं। तभी हमें मालूम पड़ता है कि असल में मिमोसा के हीलिंग की वजह से नोवेल के अंदर उसकी मैजिकल पावर वापस से आ चुकी होती है, लेकिन वो उसके बहुत सारे स्पेल्स नहीं यूज कर पा रही होती क्योंकि उसका ग्रिमनोर इस वक्त लॉक हो चुका होता है। वह वेनिसा अगले सीन में आस्था के लिए उसके कपड़े सील रही होती है अपने थ्रेड मैजिक से। फिर उसके बाद वो जाके आस्था को उसके नए कपड़े और तो और ब्लैक बुल्स का रोब देती है। ये देख के आस्था बहुत खुश हो जाता है। उसके बाद सब लोग निकलते हैं अटैक करने के लिए। भाई लिटरली ये सीन को देख के मुझे वेनिसा तो बहुत पसंद आ गई। ये मुझे पहले से ही पसंद थी और ये मुझे और पसंद आ गई क्योंकि ये आस्था के बारे में बहुत सोचती है। मीनवाइल हमारा जोकर बॉय और तो और स्लीपी बॉय दो, दोनों ही अंदर कैद होकर बैठे होते हैं एकदम उदास होके। तभी यहाँ पे एंट्री लेते हैं हमारे कैप्टन जैक द रीपर यहाँ पे आके इन सब सोल्जर को मारना स्टार्ट करते हैं और तो और हमारी चार्लोट भी इन सब के ऊपर हमला करना स्टार्ट करती है। तभी ही आस्था अपने स्वॉर्ड के ऊपर सर्व करके आगे बढ़ रहा होता है। उसी वक्त हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे वेंजेंस ने बोला होता है कि इनके प्लान का हिस्सा है कि इन लोग को जाके ब्लैक बुल्स को पहले बचाना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि इन लोग को चाहिए एक ऐसा बड़ा सा फोर्ट्रेस जो कि उड़ सके और इन लोग को लेके जा सके कॉर्नर के पास, और ये सब कोई और नहीं हमारा हेनरी कर सकता है और हेनरी हमारा स्लीपिंग बॉय है। तो उसके लिए ये लोग गए हैं ब्लैक बुल्स के बेस के पास उन लोग को बचाने के लिए। फिर तभी आस्था अपने स्वॉर्ड से इस बैरियर के ऊपर हमला करता है और बैरियर को डिस्ट्रॉय कर देता है। उसके बाद आस्था और बाकी सब लोग अंदर घुसते हैं और देखते हैं कि वहां पे हमारा स्लीपिंग बॉय एकदम से रेडी होता है। आस्था उनको पूरा प्लान बताता है और स्लीपिंग बॉय सबके अंदर से माना चूसना स्टार्ट करता है। और यहाँ पे स्लीपिंग बॉय एकदम से खुश रहता है क्योंकि उसको बहुत सारा माना मिलता है। और इसके बाद चामी सब लोग के लिए खाना बनाती है और सब लोग फटाफट खाना खा के अपना माना रिप्लेनिश करते होते हैं। और स्लीपिंग बॉय लिटरली यहाँ पे सुपर सेन बन चुका होता है। उसके बाद पूरा का पूरा ये ब्लैक बुल्स का बेस कन्वर्ट होने लगता है और ये एकदम फ्लाइंग स्टाइल में बन जाता है। ये वाला सीन बहुत मस्त होता है, ये लिटरली एक एरोप्लेन बन जाता है। उसके बाद ये लोग उड़ उड़ के आगे निकलना स्टार्ट करते हैं, लेकिन तभी इनके ऊपर हमला करने के लिए आ जाते हैं मल्टीपल स्टील वाले सोल्जर्स। तो हम हमारा जैक the ripper आगे निकलता है और वो यूज करता है डेथ साइथ लूनेटिक स्लैश, ऐसा करके वो इन लोग के ऊपर हमला करना स्टार्ट करता है। यहाँ तक कि हमारी चार्लोट भी इनके ऊपर हमला करती रहती है और ये लोग यहाँ पे मल्टीपल सोल्जर्स को मार चुके होते हैं। लेकिन तभी ये लोग देखते हैं कि इनके सामने बहुत बड़ा पूल आता है सोल्जर्स का। तो वो देख के लोग बोलते हैं तुम सब लोग आगे निकलो, हम लोग इनको मार के निकलते हैं। तभी आस्था बोलते हैं कि तुम दो लोग इनको अकेले नहीं मार सकते। तो वेंजेंस बोलता है कि ठीक है, मैं भी जाऊंगा इनकी मदद करने के लिए। तो ऐसे ये तीनों कैप्टन लोग यहाँ पे निकल के इन सब सोल्जर्स को मारना स्टार्ट करते हैं। और वेंजेंस यूज करता है अपना world tree magic mistletoe tree, इसके साथ वो इनके बीच में एक छेद करके इनको रास्ता देता है निकलने के लिए। तो हमारे हीरोज इसके थ्रू निकल लेते हैं। फिर उसके बाद हमारी बड़ी बहन गोलन सब लोग को बोलती है कि अभी हम लोगों ने तीन कैप्टन को पीछे छोड़ दिया है और हम लोग जाके इन लोग को हराने वाले हैं, तो तुम सब लोग रेडी? नहीं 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 नहीं, यहाँ पे मैं नहीं बोलूंगी ये सब, ये सब तुम्हें आस्था बोलेगा। तो लिटरली बड़ी बहन गोलन ने यहाँ पे ये दिखाया है कि वो आस्था को यहाँ पे ये मिशन का कैप्टन बना रही है, जो कि बहुत सही चीज किया बड़ी बहन गोलन ने। फिर आस्था बोलता है ठीक है सब लोग रेडी हो जाओ, हम लोग इन लोग को तोड़ने वाले हैं और क्लोवर किंगडम को वापस से लेके आएंगे। मीनवाइल यहाँ पे हमारी पिंक वाली एस डेथ बोलती है कि उसको उसके शोल्डर से रिपोर्ट मिल चुका है कि उन लोग के ऊपर हमला हो रहा है। तभी कॉर्नर बोलता है तो वो लोग यहाँ पे आने वाले हैं ना, चलो मैं मेरा बैरियर बड़ा करता हूँ। ऐसा बोल के वो बड़ा सा बैरियर वहां पे क्रिएट करता है, जो देख के हमारी ग्रे तो एकदम से टेंशन में आ जाती है। फिर उसके बाद हमारे ब्लैक बुल्स के लोग देखते हैं कि उनके ठीक सामने ये बैरियर वाला बॉय होता है, जो कि होता है अडल्ट व्हाइट लक। इसने एक बैरियर का बहुत बड़ा चेंबर बना के रखा होता है और वो उसके साथ बोलता है कि एक विजर्ड किंग कभी भी तुम्हें ऑफ गार्ड नहीं मिलेगा। ऐसा बोल के वो इन लोग के ऊपर रे ऑफ लाइट फेंकता है, जिनसे इनके ब्लैक बुल को इतना डिस्ट्रक्शन नहीं होता है। तो इसीलिए लोग आगे बढ़ते रहते हैं। तभी ये सब के सब लोग चार्ज अप होते हैं अपना मैजिक यूज करने के लिए अल्टीमेट फॉर्म में। मैग्ना यूज करता है flame magic exploding fireball, Luck use करता है लाइटनिंग मैजिक थंडरबोल्ट डिस्ट्रक्शन, हमारा जोकर बॉय यूज करता है पॉइजन मैजिक फॉरबिडन फ्रूट, और हमारा बाल वाले बाबा बोलते हैं सब लोग तैयार हो जाओ। ऐसा बोल के सब लोग अपना मैजिकल पावर और अपना माना देते रहते हैं हमारे बाल वाले बाबा को, और ऐसे ये लोग मैजिक यूज करते हैं। मीनवाइल हमारा गाची यूज करता है mirror magic large reflect refrain, और ये लोग अपना कंबाइंड अटैक मारते हैं हमारे अडल्ट लक के ऊपर, और इनका अटैक इतना इफेक्टिव होता है कि ये लोग उसका बैरियर तोड़ देते हैं और उसके साथ ये लोग अंदर पेनिट्रेट करके घुस जाते हैं। लेकिन तभी ये लोग देखते हैं कि इनके सामने दो और डोर खुलते हैं और उसमें से निकलते हैं और दो लोग। तभी ही हमारा फिनरल यूज करता है special magic fallen angel gate, उसके साथ ये लोग बैरियर को पेनिट्रेट करके वापस से अंदर पहुंचते, लेकिन वहां पे होती है हमारी पिंक वाली एस डेथ, और इसको देख के सब लोग थोड़ा टेंशन में आ जाते हैं। लेकिन तभी ही आस्था बाहर निकलता है और बोलता है अभी ये मेरा काम है। ऐसा बोल के वो रेडी होता है और वो अपने डीमन स्लेयर स्वॉर्ड को और बड़ा करता है और उसके साथ वो उस स्वॉर्ड को थ्रस्ट करता है इस बैरियर के अंदर। और उसके पीछे तभी आ जाते हैं हमारे आइस वाले बुढ़ऊ बाबा और तो और पिंक वाली एस डेथ। मुझे ये बहुत पसंद है यार ये पिंक वाली एस डेथ, क्योंकि ये लिटरली मेरे फेवरेट विलन की जैसी दिखती है। लेकिन उसी वक्त ये लोग एक गलती कर देते हैं, वो लोग हमारे जोरो के ट्रैप के ऊपर पैर रख देते हैं। बहुत टाइम बाद जोरो को देखने का मौका मिला है हमें। और तभी ही पीछे से वहां पे नेरो आती है और वो इन लोग को सील करने की कोशिश करती है और जैसे ये लोग सील हो जाते हैं वैसे ही फिनरल अपना स्पेशल मैजिक मार के इन लोग को यहाँ से दूर टेलीपोर्ट कर देता है। फिर आस्था अपने स्वॉर्ड से थ्रस्ट करके बैरियर पे मारता है, लेकिन बैरियर डिस्ट्रॉय नहीं हो रहा होता है क्योंकि हमारे ये अडल्ट लक ने अपने मैजिक को एकदम से पावर अप करके रखा होता है और वो आस्था के स्वॉर्ड के ऊपर जंप मार के उसको नीचे गिराता है। तभी वहां पे बड़ी बहन गोलन आती है और वो एक सिंगल पंच से पूरे के पूरे शिप को संभाल लेती है। बड़ी बहन गोलन कितनी पावरफुल है भाई, ये लिटरली इस सीन में सुपरमैन की तरह दिख रही थी। तभी ये अडल्ट लक बोलता है कि सुनो, जो ये हमारा बैरियर है ना, इसको असल में इंपीरियल स्वॉर्ड से पावर मिल रही है, इसीलिए इसके अंदर मेरा माना बिल्कुल भी खत्म नहीं होने वाला है, तो तुम लोग गिव अप कर दो यार। ऐसा बोल के वो निकलता है आस्था के ऊपर हमला करने के, लेकिन तभी यूनो वहां पे आता है और वो इसके ऊपर अपना विंड मैजिक मार के इसको दूर कर देता है। उसके बाद यूनो यूज करता है अपना मानाजोन और वो धड़ाधड़ हमला करता रहता है इस बंदे के ऊपर। हम, हमारे ब्लैक बुल्स के लोग भी इसके ऊपर गोली बारूद बजाते रहते हैं और सब लोग एकदम रेडी अप हो जाते हैं। तभी यूनो आस्था को अपना बूस्ट मारता है और आस्था और तो और ब्लैक बुल सब लोग एक साथ बूस्ट करके आस्था को आगे भेजते हैं और ऐसे ही आस्था आगे बढ़ता है और ये इस बंदे के शील्ड को तोड़ के अंदर घुसने लगता है। ये सीन बहुत अमेजिंग होता है, क्या एनिमेशन होता है यहाँ का। और आस्था इस शील्ड को तोड़ के अंदर घुस जाता है, लेकिन तभी ये बंदा वापस से अपने शील्ड को खड़ा करता है और ये बाकी लोग को बाहर रख देता है और सिर्फ आस्था और यूनो ही अंदर रहते हैं। तो यहाँ पे बड़ी बहन गोलन बोलते हैं कि आस्था हमें पता है कि तुम ये कर सकते हो, और बाकी सब लोग ऊपर से आस्था को चेयर अप कर रहे होते हैं। तो आस्था और यूनो ये दोनों ही निकलते हैं अंदर अटैक करने के लिए। तभी आस्था देखता है कि यहाँ पे एक सिंगुलर पॉइंट पे कॉर्नर खड़ा होता है, तो आस्था उसको देख के थोड़ा टेंशन में आ जाता है। उसके बाद यूनो बोलता है कि आस्था तुम कॉर्नर को संभालो, ये बंदे को मैं संभालता हूँ। ऐसा बोल के यूनो अपने स्पिरिट फॉर्म में आ जाता है और वो स्पिरिट डाइव यूज करता है। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि हमारे सारे के सारे ब्लैक बुल्स के लोगों ने यहाँ पे इस बुढ़ऊ वाले विजर्ड किंग को घेर के रख लिया होता है और यहाँ पे ब्लैक बुल्स के बेस के अंदर सब लोग मजे से खाना खा रहे होते हैं और अपना माना दे रहे होते हैं हमारे बाल वाले बाबा को, और चामी वहां पे बैठी होती है। मीनवाइल एस दत्त के सामने खड़ी होती है हमारी बड़ी बहन गोलन और इसकी एंट्रेंस क्या खतरनाक होती है। बड़ी बहन गोलन गुस्से में निकलती है एस दत्त से लड़ने के लिए और वो बोलती है कि मुझे पता है कि तुम एक ऐसी विजर्ड किंग हो जो अब तक कभी नहीं हारी थी, लेकिन आज मैं तुम्हें हराने वाली हूँ। ऐसा बोल के बड़ी बहन गोलन आगे बढ़ती है। तभी ये बंदी अपने सारे के सारे सोल्जर्स को आगे खड़ा करती है। तो बड़ी बहन गोलन एक सिंगल अटैक में इन सबको चला के खत्म कर देती है। मीनवाइल यहाँ पे यूनो भी लड़ रहा होता है हमारे ये शील्ड वाले बॉय से और वो उसके शील्ड को डिस्ट्रॉय कर रहा होता है, लेकिन ये बंदे ने हर जगह से अपने शील्ड के वेपन बना के यूनो के ऊपर हमला करना स्टार्ट किया होता है। यूनो उन सबको डॉज करके भाग रहा होता है यहाँ से वहां। तभी यूनो बोलता है कि तुम्हारे सामने हम लोग तो आराम से जीत जाएंगे। तो वो बोलता है हम लोग मतलब क्या, और तभी हमें दिखाता है कि यूनो ने ये चांस उठाया होता है और उसने उसी में यामी को बचा लिया होता है और उसके साथ ही साथ उसने हमारे बाकी सब के सब कैप्टन को भी बचा के रखा होता है। तभी यहाँ पे आ जाते हैं चोटी वाले बाबा और तो और हम सबका फेवरेट लायन बॉय। ये लोग यहाँ पे आके यूनो को प्रोटेक्ट करते हैं और उसके साथ ये चारों लोग मिलकर कंबाइंड अटैक करते हैं हमारे शील्ड वाले व्हाइट लक के ऊपर। और फिर इनकी ऑफिशियल फाइट स्टार्ट होती है। यहाँ पे ये व्हाइट लक बोलता है कि सुनो, प्रॉब्लम ये है कि मुझे पता है कि जो तुम्हारे ये सब कैप्टन है ये लोग कब से मेरे साथ यहाँ पे अटके हुए थे। यहाँ पे इनकी फाइट चलती रहती है और ये लोग फाइट के बीच में बात करते रहते हैं। वो बोलता है कि इन लोग हमारे यहाँ पे अटके हुए थे और इनका माना हम लोग कब से चूस रहे थे, इसीलिए इन लोग के अंदर इस वक्त इतनी ताकत नहीं होगी, तो तुम इन लोग खाली फोकट बचा के रखे हो, हम लोग के सामने ये लोग कुछ नहीं है। मीनवाइल यहाँ पे हमारे ब्लैक बुल्स के लोग लड़ रहे होते हैं इस आइस बॉय के साथ, लेकिन ये आइस वाला बंदा इन लोग के ऊपर बहुत हावी होता रहता है। यहाँ पे सब लोग अपना अपना अटैक यूज करते हैं। ग्रे लिटरली नोवेल के वाटर मैजिक को लावा में कन्वर्ट करती है, लेकिन ये बंदा उसके ऊपर पैर रख के उसको बर्फ बना देता है। और यहाँ पे जैसे ही हमारा गॉर्डन इसके ऊपर हमला करता है तो वो गॉर्डन के अटैक को भी बर्फ में कन्वर्ट करता है। ये बंदा हर एक चीज को बर्फ में कन्वर्ट करता रहता है, सबके अटैक को रोकता रहता है। उसके बाद ये लोग बोलते हैं कि हमें सिर्फ इस बंदे को तब तक रोक के रखना है जब तक आस्था कॉर्नर्ड के उस स्वॉर्ड को डिस्ट्रॉय नहीं करता है। उसके बाद ये बंदा इन लोग को बोलता है कि अगर तुम लोग चाहो तो मैं तुम लोग को छोड़ सकता हूँ, क्योंकि तुम सब लोग प्योर लोग हो, तो तुम लोग चुपचाप यहाँ से निकल जाओ, वरना मुझे तुम लोग को खत्म करना पड़ेगा। तो हमारे हीरोज बोलते हैं कि ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। तभी ये बंदा बोलता है हाँ, मैंने तुम लोग को मौका दिया लेकिन तुम लोग ने मेरी बात नहीं मानी। ऐसा बोल के वो उसका अल्टीमेट मैजिक यूज करता है, ice west magic world and church. और ये एनिमेशन क्या अमेजिंग होता है। यहाँ पे लिटरली हर जगह बर्फ बन जाता है और उसके बाद यहाँ पे एक बड़ा सा चर्च बन जाता है जिसके अंदर ये लोग जैसे ही खड़े होते हैं तो ये लोग जमने लगते हैं और सबकी हालत खराब हो जाती है, सब लोग एकदम से फ्रीज हो चुके होते हैं। तभी ये बोलता है कि तुम लोगों ने मुझे अंडर एस्टिमेट कर दिया था, लेकिन तभी नोवेल अपना पावर अप करती है और वो अटैक करने के लिए आगे बढ़ती है, लेकिन ये बंदा इन लोग के ऊपर और एक खतरनाक अटैक करता है। यहाँ पे एक वो आइस का गोलम को लेके आता है। मीनवाइल बड़ी बहन गोलन लड़ रही होती है एस डेथ के साथ और इनकी फाइट क्या मस्त चल रही होती है, लेकिन एस डेथ अपना टेलीपोर्टेशन मैजिक यूज कर करके बड़ी बहन गोलन को डॉज कर रही होती है और बड़ी बहन गोलन हर जगह मुक्का मार रही होती है। उसी वक्त एस डेथ उनके पीछे आती है और उनको तलवार से भोग देती है। तो बड़ी बहन गोलन बोलती है कि मुझे बस तुम्हारे सारे के सारे सोल्जर्स को मारना पड़ेगा। ऐसा बोल के वो अपना माना जोन यूज करती है, फ्लेम मैजिक काल्डीरियस ब्रैकियम ये यूज करके वो हर एक चीज के ऊपर रेनगोकू वाला अटैक मारती है और हर एक चीज को डिस्ट्रॉय कर देती है। बड़ी बहन गोलन तो लिटरली ओवर पावर्ड है भाई। और इतने में ही बड़ी बहन गोलन हमारी एस डेथ का स्वॉर्ड डिस्ट्रॉय कर देती है। तो एस डेथ बोलती है फाइनली पहली बार कोई एक ऐसा इंसान मेरे सामने आया है जिसने मुझे मेरे हाथों को यूज करने पे लगाया। ऐसा बोल के वो बड़ी बहन गोलन को एक मुक्का मारती है और बड़ी बहन गोलन उड़ के जाती है दूसरी तरफ। फिर वो बड़ी बहन गोलन को तोड़ने लगती है। यहाँ पे लिटरली बड़ी बहन गोलन डिस्ट्रॉय हो रही होती है, लेकिन बड़ी बहन गोलन खड़ी होती है और बोलती है कि <laughs> ये तो कुछ नहीं है। और अभी यहाँ पे हमारी S death literally power rangers वाला पहला ट्रांसफॉर्मेशन करती है और अपने ऊपर आर्मर पहन लेती है पूरा। मीनवाइल हमें दिखाते हैं यहाँ पे यामी लड़ रहा होता है अडल्ट व्हाइट लक से और यूनो की हालत बहुत खराब होती है, उसके मुंह से खून निकल रहा होता है। तभी यूनो निकलता है व्हाइट लक के ऊपर हमला करने के लिए, लेकिन उसी वक्त चोटी वाले बाबा वहां पे आते हैं और वो यूनो को बचा लेते हैं, लेकिन उनको बहुत चोट लग गई होती है। मीनवाइल यामी धड़ाधड़ लड़ रहा होता है इस बंदे से यहाँ पे और इन लोग का क्या स्वॉर्ड फाइट चलता है। आप लोग को ये एनिमेशन देखना चाहिए। उसी चीज का फायदा उठा के हमारे चोटी वाले बाबा और तो और लायन बॉय अपना कंबाइंड अटैक मारते हैं, लेकिन ये बंदा इन सबके अटैक को सिर्फ एक आंख लगाता है और उतने में सबके अटैक फट जाते हैं और सब लोग डिस्ट्रॉय हो चुके होते हैं। तीनों के तीनों कैप्टन डिस्ट्रॉय होकर गिर जाते हैं। तभी यूनो आता है और अपने स्पिरिट फॉर्म में रहता है और वो बोलता है कि मैं अब तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। ऐसा बोल के वो लिटरली बोलता है कि आस्था मैं तुम्हारा अटैक यूज करने वाला हूँ। ऐसा बोल के वो अटैक करने के लिए निकलता है इस बंदे के ऊपर और वो इसके बैरियर को डिस्ट्रॉय कर रहा होता है। ये बंदे का बैरियर लेकिन खुद ही रिजनरेट हो रहा होता है और उतने में ये बंदा फटने लगता है और ये फट के आगे बढ़ जाता है, हर जगह पे इसका बैरियर आ जाता है। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि यहाँ पे कॉर्नट खड़ा होता है और वो हमारे फर्स्ट महोदय के फुटप्रिंट को देख के बोल रहा होता है कि तो तुम इतने सालों से इस लैंड को बचा रहे थे, मैं जानता हूँ तुम्हें कैसा लग रहा है। तभी आस्था यहाँ पे आता है और बोलता है ओए ये वो दुनिया नहीं है जो हमारे फर्स्ट महोदय ने देखी थी, तुम वैसी दुनिया नहीं बना रहे हो। तभी ही कॉर्नट बोलता है कि आस्था तुम बहुत लेट हो चुके हो। ऐसा बोल के वो अपने इंपीरियल स्वॉर्ड को इस डीमन के स्कल में घुसाता है और पूरी की पूरी दुनिया चेंज होने लगती है। तभी वो बोलता है कि मैंने इस सिंगुलर पॉइंट पे डीमन स्कल के अंदर इंपीरियल स्वॉर्ड के मैजिक को अनलीश कर दिया है। ऐसा बोल के वो निकलता है आस्था से लड़ने के लिए। तभी आस्था बोलता है कि नहीं, इतना जल्दी मैं तुम्हें मेरे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय नहीं करने दूंगा। ऐसा बोल के आस्था आगे बढ़ता है लड़ने के लिए, लेकिन ये वर्ल्ड डिस्ट्रॉय होने लगता है, हर जगह से चीजें टूटने लगती है। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारी एस डेथ ने लिटरली हमारी बड़ी बहन गोलन को डिस्ट्रॉय कर दिया होता है, लेकिन बड़ी बहन गोलन अपने लावा में से बाहर निकलती है और बोलती है ये फाइट अब तक खत्म नहीं हुई। ऐसा बोल के वो एस डेथ के ऊपर हमला करती है और बड़ी बहन गोलन इस वक्त पूरी गुस्से में जल रही होती है। वो बोल रही होती है कि अगर मैं तुमसे हार गई तो मैं उन लोग को क्या बोलूंगी जो लोग की मैं केयर करती हूँ। और यहाँ पे वो हमें दिखाती है कि वो यामी के लिए केयर करती है और तो और आस्था के लिए केयर करती है, और उसके बाद तो ऑफकोर्स वो अपने भाइयों के लिए केयर करती है और अपने पूरे स्क्वाड के लिए केयर करती है, लेकिन यहाँ पे वो आस्था और यामी के लिए भी केयर करती है, जो देख के मुझे अच्छा लगा। उसके बाद बड़ी बहन गोलन अपने फायर फॉर्म में आती है और वो आगे बढ़ के लड़ना स्टार्ट करती है। बड़ी बहन गोलन लिटरली यहाँ पे चल रही होती है और क्या फाइट होती है इनकी। ये एनिमेशन एकदम गॉड टियर का होता है। ये लोग हैंड टू हैंड कॉम्बैट करते हैं, मुक्के मारते हैं, एक दूसरे को फायर अटैक करते हैं। लिटरली यहाँ पे ये लोग गॉड स्पीड पे लड़ रहे होते हैं। ये एनिमेशन तो बहुत सही होता है। ये लोग ऊपर से नीचे गिरते रहते हैं। तभी हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि हमारे अडल्ट लक ने लिटरली यहाँ पे एक चक्रा बना के रखा होता है उसके बैरियर मैजिक का, और ये बहुत खतरनाक अटैक अनलीश करने वाला होता है। तभी यूनो आगे निकलता है इसके ऊपर अटैक करने के लिए। तो ये बंदा यूनो के ऊपर एक पूरा अटैक भर देता है पर्पल कलर के रे का, और उसके ऊपर मल्टीपल एंगल से यूनो पे हमला करता है, लेकिन यूनो इन सबको डॉच करके जाता है इस बंदे के ऊपर अटैक करने के लिए। वो देखता है कि इसका चक्रा बहुत पावरफुल होता है। तभी यहाँ पे हमारे चोटी वाले बाबा यामी को लेके ऊपर उड़ के जाते हैं हमला करने के लिए। यामी जंप मारता है और वो अपने स्वॉर्ड से लिटरली हमारे लायन बॉय का फ्लेम अपने स्वॉर्ड पे रखता है और वो डबल अटैक मिलके मारते हैं। ये एक कॉम्बो अटैक होता है तीनों के बीच में। ये होता है डायमेंशन स्लैश स्क्रॉचिंग लाइट। ये सीधा वो चीज को डिस्ट्रॉय कर देती है उसके चक्रे को, और ये एनिमेशन भी बहुत अमेजिंग होता है। और इसी चीज का वेट होता है इन लोगों को, क्योंकि ये वाला अटैक लिटरली हमारे अडल्ट व्हाइट लक को भी डिस्ट्रॉय करता है। वो पूरी तरह से फट जाता है और उसकी बॉडी पे हर जगह पे उसके बैरियर से उसने खुद को हील किया होता है। तभी यहाँ पे आता है यूनो, वो बोलता है आस्था मैं तुम्हारा अटैक यूज कर रहा हूँ। ऐसा बोल के यहाँ पे ये लोग वापस से ब्लैक एंड व्हाइट वाला एनिमेशन लेकर आते हैं जो मुझे बहुत पसंद है। और ये वाला एनिमेशन बहुत सही होता है। इसमें वो लिटरली डेथ थ्रस्ट मारता है और ये लोग डिस्ट्रॉय कर देते हैं हमारे अडल्ट व्हाइट लक वाले महोदय को, और यहाँ पे इसका बैरियर पूरी तरह से टूट जाता है। बहुत इंसेन एनिमेशन होता है। तभी ये बंदा बोलता है कि तुम लोगों ने मुझे मेरे फाइनल फॉर्म में भेज दिया है, अब मैं मेरी सारी की सारी पावर यूज करके तुम लोगों को क्रश कर दूंगा, और ये वापस से ट्रांसफॉर्म होने लगता है। मीनवाइल यहाँ पे आस्था लड़ रहा होता है कॉर्नर्स, और कॉर्नर ने हर जगह पे अपने डोर्स खोल के रखे होते हैं और वहां से हर एक टाइप का मैजिक आस्था के ऊपर गिर रहा होता है। और वो बोल रहा होता है आस्था तुम मेरी बात मान जाओ, तुम क्यों नहीं समझ रहे हो कि मैं एक नई दुनिया बिल्ड करने वाला हूँ। आस्था यहाँ पे इसके अटैक को डॉज कर रहा होता है और इससे बात कर रहा होता है। वो बोल रहा होता है कि देखो आस्था, मुझे पता है कि तुम्हारा ड्रीम है कि तुम्हें एक विजर्ड किंग बनना है और तुम इस दुनिया के विजर्ड किंग बन के कुछ नहीं कर पाओगे। तुम मेरे साथ मेरी दुनिया में चलो जहाँ पे तुम एक असली विजर्ड किंग बन सकते हो। तुम मेरे बाद नेक्स्ट विजर्ड किंग बनना, तुम्हें खुद को वो दुनिया में मजा आएगा। लेकिन आस्था बोलता है नहीं। ऐसा बोल के वो यहाँ पे आगे बढ़ता है और वो फ्लेम वाला अटैक लेके इसके ऊपर हमला करता है और वो इसके सारे के सारे डोर्स को तोड़ देता है। लेकिन ये बंदा फिर से नए नए डोर क्रिएट करता है और बोलता है तुम्हारे सारे रास्ते बंद हो चुके हैं आस्था, तुम्हारा स्वॉर्ड मेरे पास कभी नहीं पहुंचेगा, तो तुम मेरे इस ऑफर को सिलेक्ट कर लो। मैं एक आखिरी बार पूछूंगा, क्या तुम मेरे साथ चल रहे हो? क्या तुम मेरे सक्सेसर बनोगे? क्या तुम मेरी नई दुनिया के अगले विजर्ड किंग बनोगे? आस्था तो आस्था दो, दो सेकंड के लिए शांत होता है, अपनी आंखें बंद करता है, बोलता है कभी नहीं, करोड़ों सालों के बाद भी मैं कभी नहीं बनूंगा विजर्ड किंग। कोई भी ऐसे ही बन नहीं जाता है। विजर्ड किंग बनने के लिए तुम्हें मेहनत करनी पड़ती है, तुम्हें लोगों का ट्रस्ट जीतना पड़ता है, तो ही तुम विजर्ड किंग बन सकते हो। ऐसा बोल के आस्था अपने डीमन फॉर्म में आता है, गोल गोल घूमता है और सारे के सारे डोर को डिस्ट्रॉय करके कॉर्नर के ऊपर हमला करता है। और ये वाला वापस से इंसेन एनिमेशन स्टार्ट होता है। यहाँ पे कॉर्नर मल्टीपल डोर बनाता है और आस्था के ऊपर रे ऑफ लाइट फेंकता है। आस्था उसको डॉज करके निकलता है आगे। फिर उसके बाद कॉर्नर लिटरली मल्टीपल कीज को लेके आता है और सारे के सारे डोर को खोल के सारा पावर अपने अंदर खींचने लगता है। और ये वाले एनिमेशन में वो अपने आप को ट्रांसफॉर्म कर रहा होता है। उसके आसपास एक बड़ा सा सर्कल बन जाता है जो कि red, blue, green and white colour का होता है। और हमारे कॉर्नर के बाल वाल और हर एक चीज चेंज हो जाते हैं। कॉर्नर के अंदर भी वापस से अल्ट्रा इंस्टिंक्ट आ जाती है। वो लिटरली केन कानेकी बन जाता है टोक्यो गूल का, क्योंकि उसके बाल व्हाइट हो जाते हैं और उसके अंदर गोकू की आत्मा भी आ जाती है। और इस सीन में कॉर्नर बहुत अमेजिंग लगता है भाई। ये एक फ्रेम देखो, क्या फ्रेम है। कॉर्नर का एक हाथ लिटरली रेड कलर का है और एक हाथ ग्रीन कलर का है और उसके सामने इंपीरियल स्वॉर्ड आ गया है। क्या एनिमेशन किया यार ये एनिमे में। और उसके बाद जब वो स्वॉर्ड घुमाता है, बाप रे, और वो आस्था को देखता है गुस्से में। फिर आस्था बढ़ता है कॉर्नर की तरफ और इनकी मेन फाइट स्टार्ट होती है। इंसेन एनिमेशन है भाई यहाँ का, मैं बोल बोल के थक गया हूँ। यहाँ पे आस्था लिटरली उसके साथ स्वॉर्ड से स्वॉर्ड लड़ता है। मीनवाइल यहाँ पे ये आइस गोलम हम, हम, हमारे ब्लैक बुल्स के लोगों के ऊपर हमला कर रहा होता है। यहाँ पे ये लोग मल्टीपल अटैक्स करते रहते हैं और इस आइस गोलम को डिस्ट्रॉय करने की कोशिश करते हैं। ये लोग अपने सारे अटैक यूज कर करके मल्टीपल अटैक्स मारते हैं और वो लोग ऑलमोस्ट आइस गोलम को डिस्ट्रॉय कर दिए होते हैं और लक अपना फाइनल ब्लो मारता है। लेकिन तभी ये बंदा बोलता है इतना आसान नहीं है। वो बोलता है ice west magic world and मेरिटर, ऐसा बोल के वो यहाँ पे एक और खतरनाक हमला करता है। यहाँ पे और एक बड़ा सा आइस गोलम आता है और वो बड़ा सा आइस का रे मारता है यहाँ पे और बोलता है तुम सब लोग अभी खत्म होने वाले हो। ये फाइट इतना हाइप है कि मैं आप लोग को क्या बताऊं, इसमें इतना मस्त एनिमेशन है, आप लोग देखिए इस पूरे सीन को। तभी नोवेल बोलते हैं कि आस्था तुम कितना टाइम लगा रहे हो। मीनवाइल हमें दिखाते हैं कि आस्था यहाँ पे कॉर्नर से लड़ रहा होता है। आस्था अपने डबल फॉर्म में उसके ऊपर हमला कर रहा होता है। वो वन हॉर्न बुल थ्रश मारता है, वो मल्टीपल अटैक मारता है, लेकिन कॉर्नर इन सबको रोक रहा होता है। कॉर्नर यहाँ पे लिटरली गॉड बन चुका होता है और वो आस्था के ऊपर लाइटनिंग मैजिक मारता है और आस्था वहीं पे गिरने लगता है। और आस्था बोलता है कि नहीं, मेरा ब्लैक फॉर्म अभी खत्म होने वाला है। उतने में कॉर्नर एक तलवार लेता है और वो आस्था के अंदर भोग देता है और बोलता है चलना भाई, अब तू मेरे लिए मेरा विजर्ड किंग बन जा, तुझे पता है कि ये दुनिया इतनी अच्छी नहीं है। ऐसा बोल के वो आस्था को भोंकने लगता है और आस्था के अंदर से पूरा सा खून निकलने लगता है और लगता है कि आस्था खत्म होने वाला है। और यहाँ पे कॉर्नर बहुत टाइम पास करता है। वो बोलता है कि देखो तुम्हारा जो पुराना विजर्ड था वो भी इसी तरह से एल्फ से मर गया था और तुम भी ऐसे ही मरने वाले हो। तभी आस्था बोलता है नहीं, हमारे विजर्ड किंग ने खुद को सैक्रिफाइस किया था ताकि वो बाकी लोग को बचा सके, वो यूजलेस नहीं थे। और ऐसे ही पहले वाले विजर्ड किंग ने भी यही काम किया था, उन्होंने 500 साल के बाद आके वापस से हम लोग की हेल्प की थी, तो विजर्ड किंग इतने यूजलेस नहीं है। उसी वक्त हमें दिखाते हैं कि आस्था के अंदर उसका डेविल वापस से अवेकन होता है। उसके अंदर ली भी बाहर आता है और बोलता है अरे आस्था, लग रहा है कि तुम खत्म होने वाले हो, तो मैं तुम्हें मेरी ताकत देने के लिए रेडी हूँ, लेकिन मैं बाद में तुमसे इस सब का पेमेंट लूंगा। ऐसा बोल के ली भी अपनी ताकत आस्था को दे देता है। और इस वक्त आस्था के अंदर से एक और डेविल विंग बाहर आता है और वो पूरा हंड्रेड परसेंट डेविल फॉर्म में आ गया होता है। अब आस्था और क्या फाइट करता है, वो लिटरली गॉड स्पीड में भागने लगता है और वो कॉर्नर को डिस्ट्रॉय करता रहता है। यहाँ पे ये लोग इतने सारे अटैक मारते हैं एक दूसरे को, लेकिन ये लोग इतना बातें क्यों करते हैं मुझे वो समझ नहीं आ रहा है। कॉर्नर लिटरली जंगल के अंदर रहता है और वो अपने अटैक छोड़ के ऊपर आता है। उसके बाद दोनों अपने स्वॉर्ड को एक साथ ठोक के एक दूसरे को रोक के रखते हैं, लेकिन इनके बाद ये लोग गॉड स्पीड में भागने लगते हैं, ऐसा अटैक करते हैं, भाई क्या एनिमेशन होता है। लेकिन एंड में कॉर्नर आस्था के ऊपर पैर रख के उसको दबा देता है और बोलता है तुम मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकते। और ये लोग ये सब चीज वो इंपीरियल स्वॉर्ड के बगल में करते हैं। तभी आस्था बोलता है कि नहीं मैं ऐसा नहीं होने दूंगा, ऐसा बोल के वो घूमता है पीछे, वो कॉर्नर के ऊपर हमला करता है और यहाँ पे ये लोग स्वॉर्ड फाइट करते हैं। इंसेन स्वॉर्ड फाइट चलती है इनकी, ये दोनों एक दूसरे को एक दूसरे के स्वॉर्ड से मारते रहते हैं। आस्था रोकता है इसको, कॉर्नर आस्था को रोकता है, ये लोग मस्त फाइट करते रहते हैं। और ऐसे ही आस्था कॉर्नर को इंपीरियल स्वॉर्ड के पास लेके जाता है। उसके बाद आस्था उसको ठोकता है और अपने स्वॉर्ड से कॉर्नर को मारना चाहता है, लेकिन तभी कॉर्नर का ग्रिम रोर आस्था के स्वॉर्ड के सामने आता है और तभी कॉर्नर का मैजिक अंडन होने लगता है। उसके बाद यहाँ पे नोवेल को उसका मैजिक वापस मिल जाता है क्योंकि आस्था ने अपने स्वॉर्ड से कॉर्नर के ग्रिमरोर के ऊपर हमला किया रहता है। तभी यहाँ पे हम हमारे आइस बॉय नोवेल के ऊपर हमला करते हैं, लेकिन नोवेल उतने में अपना वैल्करी आर्मर एक्टिवेट करती है और ये देख के हमारे सारे के सारे ब्लैक बुल्स खुश हो जाते हैं क्योंकि उन्हें पता होता है कि अभी नोवेल अपने सुपर स्ट्रॉन्ग फॉर्म में आ गई है। फिर उसके बाद हम नोवेल इस बंदे के लेजर को रोकती है अपने सी ड्रैगन रोर से और नोवेल बहुत ब्यूटीफुल लगती है सीन में। उसके बाद नोवेल निकलती है अटैक करने के लिए, तभी गाची उसको बोलता है नोवेल मेरी आंखों में देखो, और तभी गाची यूज करता है मिरर मैजिक, मिरर ब्रिगेड। उसके बाद यहाँ पे हजारों नोवेल आती है और सब लोग फटाफट अटैक करने लगते हैं इस गोलम के ऊपर और वो लोग इसको डिस्ट्रॉय करना स्टार्ट करते हैं। ये लोग इनके अटैक को कंबाइन करते हैं, मल्टीपल एंगल से अटैक करते हैं और एक दूसरे का हाथ पकड़ के यहाँ पे हमला करते रहते हैं। यहाँ पे इतनी सारी नोवेल हो गई होती है कि आस्था तो लिटरली सोचता है कि वो जन्नत में आ चुका है। तभी नोवेल को आस्था की याद आती है और वो अपना कंबाइंड स्पेल यूज करती है, मिरर मीटियोराइट ड्रैगन। ये यूज करके यहाँ पे हर एंगल से ये लोग डिस्ट्रॉय करते हैं इस गोलम को। तभी वहां पे आती है ग्रे और ग्रे सारे के सारे बर्फ को पानी में कन्वर्ट करती है और इसके बाद वेनिसा, हमारा जोकर बॉय, पिनरल, ये सब लोग अपने अपने मैजिक अटैक यूज करके हमला करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ तक कि मैग्ना और तो और जोकर बॉय दोनों ही अपने कंबाइंड मैजिक अटैक यूज करके डिस्ट्रॉय करते हैं इस चीज को और वो लोग लिटरली इस आइस गोलम को डिस्ट्रॉय कर चुके होते हैं। तभी ही हमें दिखाते हैं कि नेरो और तो और जोरो ये दोनों मिलके हमारे लक को एक प्लेटफॉर्म बना के देते हैं जिससे लक गॉड स्पीड पे उड़ के जाता है और वो इसका एक पंख तोड़ देता है। मीनवाइल हमारी सबकी प्यारी नोवेल ऊपर जाती है और वो बोलती है कि हम लोग इस फेट को चेंज करेंगे। ऐसा बोल के वो लिटरली अपने हाथ में एक वाटर स्वॉर्ड बनाती है और उससे वो ड्रैगन को बाहर निकाल के डिस्ट्रॉय कर देती है हमारे आइस बॉय के पूरे के पूरे चर्च और कैथीड्रल को। और आइस बॉय यहाँ पे लिटरली हारता रहता है। उसके बाद नोवेल अपने स्वॉर्ड से हमला करती है आइस बॉय बॉय के शर्ट के ऊपर और वो उसका रोप फाड़ देती है और बोलती है कि मैं तुम्हें चाहती हूँ कि तुम हम लोग को ज्वाइन कर लो और हम लोग इस वर्ल्ड को वापस से रिक्रिएट करेंगे। मीनवाइल यहाँ पे आस्था अपने डीमन फॉर्म में होता है और वो कॉर्नर के ऊपर हमला करने वाला होता है। तभी कॉर्नर आस्था के ऊपर एक कामेहामेहा मारने वाला होता है। तो आस्था बोलता है कि मैं बहुत बार खत्म हो चुका हूँ लेकिन मेरे दोस्तों ने मुझे हर बार हेल्प की खत्म होने से बचने के लिए। तभी कॉर्नर आस्था के ऊपर ग्रीन कामेहामेहा हमें हाँ मारता है तो आस्था अपने स्वॉर्ड से उसको रोक के आगे बढ़ता है और कॉर्नर को मारता है अपने स्वॉर्ड से और उसी वक्त आस्था का स्वॉर्ड कॉर्नर को डिस्ट्रॉय कर देता है और तो और इंपीरियल स्वॉर्ड के ऊपर भी पड़ता है और इसी वक्त इंपीरियल स्वॉर्ड में से उसकी सारी ताकत बाहर निकल जाती है और इसी तरह कॉर्नर हार चुका है। सब लोग को लगता है कि सब कुछ सही हो गया। उसी वक्त बुढ़ऊ नोवेल से पूछता है कि तुम्हारा नाम क्या था, तो नोवेल बोलती है मेरा नाम है नोवेल, नोवेल सिल्वा। तो बोलता है अच्छा तो तुम हमारे सिल्वा फैमिली से बिलोंग करती हो, तुम हमारी एक रॉयल्टी हो, फिर भी तुम गरीबों के साथ इतना अच्छा बिहेव करती हो, पेजेंट के साथ इतना अच्छा बिहेव करती हो, तुम एक अच्छी लड़की हो नोवेल। ऐसा बोल के वहां से वो बुढ़ऊ गायब होने लगता है। और सेम हम हमें दिखाते हैं कि यहाँ पे हमारा बैरियर बॉय जो कि होता है अडल्ट लक, वो भी गायब होने लगता है। मीनवाइल यहाँ पे बड़ी बहन गोरन लड़ रही होती है एस डेथ के साथ, लेकिन एस डेथ भी यहाँ पे गायब होने लगती है। बड़ी बहन गोरन बोलती है कि तुमसे फाइट करके मुझे बहुत अच्छा लगा। और ऐसे ही हम हमारे तीनों महोदय यहाँ से गायब हो जाते हैं। उसके बाद आस्था बोलता है मैं आखिर जीत गया, मैंने ये कर ही लिया। ऐसा बोल के आस्था चैन की सांस लेता रहता है। तभी कॉर्ड बोलता है नहीं अब तक तुम नहीं जीते हो। ऐसा बोल के उसके आसपास रेड ऑरा आता है और वो बोलता है अब मैं फॉरबिडन मैजिक यूज करूंगा जिसके बदले में मुझे मेरी जान देनी पड़ेगी, लेकिन मैं इसे यूज करने वाला हूँ। ऐसा बोल के हमारे आस्था के ऊपर एक रेड कलर का गेट खुलता है और वो बोलता है ये है डूम्स गेट। और उसके बाद हर जगह पे इंसैनिटी होती है, यहाँ पे हर जगह रेड कलर के फ्लेम्स निकलने लगते हैं और हमारा कॉर्नर इस डूम्स गेट के अंदर घुस जाता है। क्या अमेजिंग एनिमेशन होता है। उसके बाद डूम्स गेट में से एक बड़ा सा रेड प्लेनेट बाहर निकलता है जो कि आस्था के ऊपर हमला करने के लिए आ रहा होता है। तभी आस्था बोलता है कि नहीं मैं गिव अप नहीं करूंगा। ऐसा बोल के वो अपने स्वॉर्ड को पकड़ना चाहता है और उसी वक्त आस्था का अल्टीमेट डेविल फॉर्म अनलॉक होता है। आस्था लिटरली डेविल फॉर्म में होता है। तभी यहाँ पे हमारे महोदय और तो और यामी आ जाते हैं। महोदय यहाँ पे आने के बाद आस्था को देते हैं द इंपीरियल स्वॉर्ड और बोलते हैं आस्था बस तुम इस स्वॉर्ड को पकड़ लो, ये स्वॉर्ड तुम्हें खुद ही रास्ता दिखाएगा। उसके बाद इंपीरियल स्वॉर्ड को जैसे ही आस्था ऊपर करता है वैसे हर जगह से उसके पास मैजिक आने लगता है, क्योंकि यहाँ पे सारे के सारे लोग आस्था को अपना मैजिक दे रहे होते हैं। लिटरली क्लोवर किंगडम का हर एक इंसान आस्था को मैजिक दे रहा होता है। सब लोग सारे के सारे कैप्टन्स हो गए, सारे के सारे पेजेंट्स हो गए, हर एक इंसान, यहाँ तक कि हमारा नाच भी यहाँ पे आस्था को मैजिक दे रहा होता है अपना डार्क मैजिक। नाच का डीमन उसको बोल रहा होता है कि तुम ऐसा क्यों कर रहे हो, तुम अपना मैजिक क्यों दे रहे हो आस्था को, तुम बेहोश हो जाओगे। तो वो बोलता है कि ऑफकोर्स मुझे बेहोश होना चलेगा, हम लोग आखिर हमारे किंगडम को तो बचा रहे हैं। लिटरली यहाँ पे हर एक इंसान आस्था के अंदर अपने होप को रखता है और आस्था के पास सारा का सारा मैजिक आ जाता है। ये सीन देख के मुझे ड्रैगन बॉल जी का एक सीन याद आया जहां पे गोकू किड बू को मारने के लिए सब लोग से अपना एनर्जी मांग रहा होता है स्पिरिट बॉम्ब के लिए। सेम टू सेम वैसा ही सीन मुझे लगा ये वाला। उसके बाद आस्था के अंदर सारा का सारा पावर आ जाता है इंपीरियल स्वॉर्ड से और आस्था एक और एंजल विंग को समन करता है। उसके बाद आस्था के हाथ में दो स्वॉर्ड होते हैं, एक होता है उसका डीमन स्लेयर स्वॉर्ड और एक होता है उसका इंपीरियल स्वॉर्ड। इसके बाद आस्था गॉड फॉर्म में आता है और वो निकलता है गॉड स्पीड के साथ अटैक करने के लिए। फिर आस्था पहुंच जाता है स्पेस में जहां पे आस्था लिटरली कॉर्नर के साथ लड़ रहा होता है। वो अपने डीमन स्लेयर को बड़ा करता है और वो उसके एक सिंगल अटैक से और इंपीरियल स्वॉर्ड के कंबाइंड अटैक के साथ ये बड़े वाले प्लेनेट को डिस्ट्रॉय कर देता है। ये सीन बहुत ही अमेजिंग होता है। क्या एनिमेशन होता है यहाँ का। यहाँ पे कॉर्नर बोल रहा होता है कि तुम मुझे नहीं रोक सकते हो, मैं ये पूरे के पूरे वर्ल्ड को डिस्ट्रॉय करके एक नया वर्ल्ड बनाऊंगा। आस्था बोलता है कि तुम इस वर्ल्ड को नहीं छू सकते हो। ऐसा बोल के यहाँ पे एक लोग ऐसे ही लड़ रहे होते हैं। तभी हमें दिखाते हैं कि कॉर्नर का बैक स्टोरी, जहाँ पे उसकी फैमिली होती है, उसकी अपने स्क्वाड मेट्स होते हैं और उसकी वाइफ होती है। उन सबका उसको फ्लैशबैक आता है और उसको दिखता है कि ये सब के सब लोग आस्था के अंदर है और उसका नेकलेस टूट जाता है। तभी कॉर्नर शांत हो जाता है और तभी आस्था इस मौके का फायदा उठा के लिटरली इस चीज को डिस्ट्रॉय करता है अपने अल्टीमेट स्वॉर्ड से। क्या एनिमेशन होता है यहाँ का, उसने पूरा डिस्ट्रॉय कर देता है और वो इसी के साथ कॉर्नर को भी डिस्ट्रॉय कर देता है। उसके बाद हमें अगले सीन में दिखाते हैं कि आस्था और कॉर्नर दोनों ही स्पेस में होते हैं। यहाँ पे आस्था और कॉर्नर एक दूसरे से बात कर रहे होते हैं और कॉर्नर आस्था को बोलता है कि आस्था प्लीज तुम एक अच्छे विजर्ड किंग बनना और अपने बॉडी के इस वार्मथ को सबके साथ फैलाना। उसके बाद कॉर्नर देखता है कि उसके साथ जो तीनों विजर्ड किंग थे वो लोग भी स्टार फॉर्म में आ चुके होते हैं और वो लोग उसको बोलते हैं थैंक यू सो मच. इसके साथ कॉर्नर भी लिटरली एक स्टार बन के वहां से गायब हो जाता है और इंपीरियल स्वॉर्ड भी टूट जाता है। इसके बाद इसके बाद आस्था नीचे आता है अर्थ पे और देखता है कि सब लोग उसके साथ होते हैं। तभी हमें महोदय बोलते हैं कि असल में कॉर्नर पहले बहुत अच्छा विजर्ड किंग था और वो सबसे स्ट्रॉन्ग था। वो लिटरली एक ऐसा विजर्ड किंग था जिसको सब लोग चाहते थे, लेकिन एक दिन रॉयल्टी वाले लो, लोगों ने कॉर्नर के बारे में बुरा भला बोल के उसके पूरे स्क्वाड को सब लोग को मरवा दिया, उसकी वाइफ तक को मरवा दिया। उसके बाद कॉर्नर पागल हो गया और उसने किंगडम के अगेंस्ट फाइट करना स्टार्ट किया। तभी आस्था पूछता है कि तुम मुझे ये बताओ महोदय कि मुझे इंपीरियल स्वॉर्ड यूज कैसे कर पाया मैं, क्योंकि मैंने लिटरली इंपीरियल स्वॉर्ड को डिस्ट्रॉय कर दिया। तभी महोदय बोलता है कि जब मैं यहाँ पे आया तब मैंने इंपीरियल स्वॉर्ड को पकड़ा, तभी मुझे उसके अंदर फीलिंग आई कि उसके अंदर के सारे के सारे विजर्ड किंग्स मुझसे कह रहे थे कि उन लोगों को उनकी स्ट्रेंथ तुम्हें देनी है, तो मैं जैसे ही तुम्हें ये स्वॉर्ड दिया वैसे ही उसकी स्ट्रेंथ तुम्हारे अंदर आ गई। तो शायद से ये चीज ये हिंट कर रहा है कि अगला विजर्ड किंग आस्था ही बनने वाला है, क्योंकि इंपीरियल स्वॉर्ड लिटरली सिर्फ विजर्ड किंग लोग ही यूज कर सकते हैं और कोई उसे यूज नहीं कर सकता है। और इसी के साथ यहाँ पे ये एंड हो जाता है। लेकिन रुको रुको रुको, क्रेडिट्स के बाद एक और सीन यहाँ पे आता है जो कि थोड़ा सा अमेजिंग सीन होता है। यहाँ पे आस्था मस्त सुस्ती से लेटा होता है और अपने विलेज में सब कुछ देख रहा होता है। तब तभी यूनो यहाँ पे आता है और वो आस्था को बोलता है कि आस्था तुम टाइम पास क्यों कर रहे हो, तुम्हें तो इन लोग की हेल्प करनी चाहिए। तो आस्था बोलता है अरे मैंने बहुत मेहनत की, अब मुझे थोड़ा स्लैक ऑफ तो करने दो। तो यूनो बोलता है ठीक है ठीक है, वैसे विजर्ड किंग तो मैं बनने वाला हूँ। तभी आस्था बोलता है नहीं नहीं नहीं, विजर्ड किंग मैं बनूंगा। ऐसा बोल के ये दोनों एक साथ खड़े होते हैं और तभी आस्था बोलता है क्यों ना हम लोग उस टूर्नामेंट को कंटिन्यू करें। ऐसा बोल के आस्था अपना स्वॉर्ड बाहर निकालता है और यूनो भी अपने स्पिरिट फॉर्म में आके आस्था से लड़ने के लिए रेडी होता है। आस्था अपने डिमन फॉर्म में होता है, यूनो अपने स्पिरिट फॉर्म में होता है और दो, दोनों एक साथ अपने स्वॉर्ड्स को क्लैश करते हैं और उसी के साथ ये एनिमे यहाँ पे खत्म हो जाता है। अभी इसका नेक्स्ट सीजन आएगा 2024 में और जैसे ही वो ड्रॉप होगा मैं उसे ऑन द स्पॉट कवर करने लगूंगा। इसके बाद स्पेड किंगडम का आर्क चालू होने वाला है, तो उसको आप लोग मिस मत करना। वो मैं 2024 में जैसे ही पहला एपिसोड आएगा मैं उसे कवर करना स्टार्ट करूंगा। तो उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर दो, अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करो और तो और मुझे कमेंट करके बताओ कि आपको ये वाला वीडियो कैसा लगा। वेल आज के मेरे तरफ से बस इतना ही। मेरा नाम है sasbekt और मैं बात करूंगा आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।